जी असलाम लेकुम एवरीवन जितने ऑल्लाइन स्टूडेंट्स हैं सो फार पीपल प्लीज कन्फर्म आपको स्क्रीन अवाज वीडियो बगारा सब क्लियर है सारे बच्चे जरा मुझे प्लीज चैट बॉक्स पर बदा दीजेगा आपको स्क्रीन अवाज वीडियो सब क्लियर है जो जो बच्चे ऑनलाइन है सो फार ठीक है अब अवाल अवाल अवसलाम अच्छा ऑनलाइन जो स्टूरेंट से बिड़ा आप लोगों मैंने एक लिंक बेज़े अभी चैट बॉक्स पर देख लें आप उसपे क्लिक करें तो आपके बास एक डॉक्यमेंट आजएक उसको डाउलोड कर लीजेगा ठीक है यह पहला है आपके सामने आजएगा ठीक ह अच्छा दूब अच्छा दूब आपके अच्छा आपके बच्छा और भी करेंट हो रहे हैं चले जी इसक्यूज मीं अच्छा दूब अच्छा दूब अच्छा देखें सबसे पहला पॉइंट स्क्यूज मीं तोड़े जो हैंडाउट है दिस हैंडाउट नमबर बन विस इस टू मच इंपॉर्टन इसकी रिजन पता है कि मुझे नहीं पता कि हैंडाउट आज कंप्लीट होता है या पर्सों की आधी क्लास में लेकिन यह हैंडाउट नमबर वन इस टू मच इंपॉर्टन वाई विकॉज यह पूरा का पूरा ऑडिट कवर करेगा को कि आखिर ऑडिट के कोर्स में है क्या चीज़ ऑडिट कहते कि इसको है क्या चीज़ें अल डाट सबसे पहला पॉटिंट जो यह है विटा दिस हैंड आउट इस तू मच इंपॉर्टन अच्छे देखें आप लोगों ने हम जैसे पेपर एफ पाइप है उसकी बैक थी आपके पास पेपर एफ टू एम वान एम एडू एफ तीरी एफ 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 पॉर उसमें भी हलकी फूल की सी बेसित है एफ वन में अच्छे यह जो ऑडिट एन अशूरंस है वालम स्लाम सबसे बहला पॉइंट जो ऑडिट एन ओडिवार करें वह आपके पास और यहां थोड़ी सी एफ बन से किसे वैद थोड़ी सी बेटा जो लेगेशी आपके पास आ रही कहा सारी पेपर एफ ऐस फोड़ी सी लेगेसी आएगी थोड़ी सी ज्यादा नहीं फ थूसे और अच्छा खासा पॉर्षन आएगा फ 3 और पिर अपने आपने भी कुछ चीज है यह जो बच्छे भी आ रहे हैं आपे ऑनलाइन भी कापी बच्छे भी कनेक्ट है थोड़ी दिर के बाद मैं लिंक बगारा शेर करते था हूं जस्ट वेड़ा मिनट हैंड फिचर पहुंच के सबको कुछ है एक्सा बच्छा बच्छ कि यह लोग मागी पीछे पास कर दो यहां से लेना वह पीछे पास कर रहे हैं सब्सक्राइब कि मैं अच्छा मैंने लिंक शेयर किया था उसके बाद जो बच्छा आए है मैं दुबारा से लिंक शेयर कर देता हूं क्लिक कर देना तो आपके पास यही डॉक्यूमेंट आजाए को डाउन्लोड कर लेना यह देख लो जिसके बास नहीं है मैं सब्सक्राइब कर रहा हूं लिए आपको पहले से लिखी भी मिलेंगी और बहुत सारी चीज़े मैं लिखाऊंगा एंड देन आंसरेंगे इसकी अप्रोफ तुलिशी डिफ्रेंट हैं आपको चैनल ठीक है वही रखो तुछ आजए को अपने मारा लेंगे विए सबसे पहला पॉइंट स्कूज मी हर पेपर का पैटरन तो डिफ्रेंट है एट का तो डिफ्रेंट है एट में एंसी क्यूज नहीं है मतलब आइसोलेटिड एंसी क्यूज नहीं है एफ एट में आपका में कितनी हैं से क्यूज बढ़ा आपके बस तो वही पंदरा ओगी कितने नमबर ओगें थीज मतलब आईसोलेटिड वारी नहीं है मतलब बया केस स्टेड़ी और उस केस स्टेडि की 5 एंसी क्यूज और तीन केस स्टड़ी थेक है उसके बाद जो सेक्शन बिये वो सी यहार पार्ट्स भी तो होंगे ना मतलब कोई एक सवाल थोड़ी यह तीस नमबर गया कोई सवाल थोड़ी 20 नमबर गया उसके क्या होंगे आपके बास पार्ट A B C संट्पेंज भी इस तरीके आपको थोड़ा सा पॉर्शन किसका होगा एफ वन का और अच्छा खासा पॉर्शन होगा किसका एफ थी का और कुछ अपने सबसे पहले लेता चलूं कि इसमें बैग्राउंड नॉलिज कौन कौन सी चाहिए जो के मुझे भरपूर यकीन है कि आप बूल चुके होंगे आइस्ता आइस्ता क्यूंकि बच्छा पेपर देके लिए लिए उसको याद नहीं होता कि क्या सवाल आए था मैं तो फिर भी अग सब्सक्राइब करें लेकिन आपने इसको थेवरी का पेपर बोलना नहीं है उसकी वज़ा यह है कि यह आपके पास यूरी नहीं बोलेंगा समटाइम्स एजली से लिए तो बनता बोलते है इसको रटा लगा लो और पेपर में जाएंगे जो भी समझ में आएगा वो लिग देंगे पाकिस्तानी स्टेडिस का पेपर नहीं है आपने हेडिंग डाली है जो हुँ मैं आपने लिग दिया नहीं सर इस नौड़ ट्यूरी इस टेक्निकल फ्यूरी जिसना आपके बाद दो इंपॉर्टेंट चीज़ें दूसरी बात में बताऊंगा पहली चीज सुन लें यह कि यह लिखाव है आई एस आफारेस डैट निंस इंटरनेशनल अकाउंडिंग इस्टेंडर और इंटरनेशनल पानेशनल रिपोर्डिंग इस्टेंड़ इनकी थ्यूरी थ्यूरी का मतलब भी टेक्निकल फ्यूरी है ता अगर मैं आपके छोटी सी मिसाल बोलू के आई है मतलब इस नौना क्यूरी जो आपको रेकाफिकेशन करनी है इस लाइक टेक्निकल फ्यूरी या जिसमें आपको टेक्नीक से लिखना है अच्छा एक चीज़ इसको मैं फिला लड़ार हूं हम लोग इसके उपर बाद ना बात करेंगे आई से इसके उपर दिखें मैं आप से क्या का इस इस पेपर पैटरन जो बच्छे ऑनलाइन में भी भी आ रहें मैंने पेपर पैटरन बताएं वह कुछ भी निये तीन के सोटी क्यों से और दो सी आर कि उसे बिटा कितने नंबर आपके पास यह नजर आ रहे हैं सतर और यह तीस नंबर यानि कि आपका जो पॉर्शन टाइप करने का है वह कितना है सेवंटी वागी तो थड़ी परसंट क्या है इस सट लिए फूड़ी सी टेक्निक है ले इसके एमसे क्यों सोगा रहा मनलब के सोड़ी क्यों से इस सेवंटी में से इस सेवंटी में से आलमोस्ट पच्पन से साथ नंबर जो है वो केसे हैं कि नंबर फिप्टी टू सिस्टी बहुत जादा बोल दी है मैंने सिस्टी परसंट लिए अज्यूम करने और बागी जो है वह आपके पास दस से पंदरा नंबर जो है वो आ जाते हैं नॉलिज बेस उर्ची अधिक किसे अधिक किसके आज़े अजया बिए रख्वाट दी मेन बैदेटम दॉट बिखिया है ठोग्ता बदा दिया है है तो दस से पंदरा नंबर आलमोस्स क्या आपको इसमें नजर आ जाते हैं नॉलिज बेसित के यानि के आपका जो पेपर है वो मोस्टली क्या है केस उपर तीस नमबर पर आज़ा बटा यह वाट इस नौरीज़ केस केस के सोटी क्यों है वह यह केस है उसकी पांच है हां उन पांच में से नौर्मली थीन एंसी क्यों से रिलेट हो रही है नौर्मली यानि कि आपका जो पेपर है विली जो डिमेंड कर रहे है वह किसमेंड कर रहे हैं के अच्छा सबकों मिल गए वह हैं लास्तों बड़ें यहां पर मिलके सबकों यह आगे पास कर दीजेगा जिसके पास नहीं है अच्छा यह चैट बॉक्स पर मैं वंस अगेन मुझे वेजना पड़ है बच्छे आज सब्सक्राइब यह हैंड आट यह इसी वाली जो है फाइल एसी का लिंक आपके बाद आ रहे है इस इनको भी दे लो हैंड आउट हैंड आउट ले लेड़ा कहा हैंड आप रख लो औ अब इनको दिखा और इनको दिखाओ को और इनको दिखाऊ है कि अधिक विए अधिक दिर्गार में कुछ बात करना शूरूवी नहीं किये सिंपल मैंना भी सबसे पहला को क्या चीज़ बताई है अरे पर इस ट्रक्चर ठेक है पर इस्रॉक्चर आपके पास यह है कि इसमें isolated mcqs नहीं है इसमें isolated mcqs नहीं है इसमें आपके पास के सोटी क्यूज है और दो स्यार क्यूज ठीक है चले जी अब बेटा यहां पर मैं आपके पास जो है आप गूइंग तू स्टार्ट तो अपर तरीके से एफेट्स और अब लोगो की त्यूरी अच्छी है हां बोला मलत राइटिंग भी अच्छा है हां बूलिया नहीं है आप लोगने पेपर दिया जिसमें इंट्रपिटेशन वारे चीज़ा पीचे पास करें जी कोई आप लोग ने पेपर देंगे इसमें इंटर्पिटेशन हो कौन सा है एफ एफ सिक्स में तो मेरे अखाल में नहीं त्योरी होती है यह सेवन में भी थ्योरी थोड़ी सी तोटी है तोटी सी त्योरी होती हैNow यह हbye सारा कुछ आपको इसमें थ्योरी है लेकिन इस्टिल मैं आप से क्या कायव प्ध़ा जो आपके पास त्योरी है नहीं और अब तिए सब चोड़ देए और मैं आपको टैक्निक शिखा दूंगा उसमें अच्छा एम फेड्साट में एक खास बात यह है यह जो केसेज ना केसेज कितने नम्मर मैंने का तोटली प्रेडिक्टेबल रिक्वार्मेंट्स प्रेडिक्टेबल रिक्वार्मेंट्स का मतलब यह है कि आपको एडवांस में पता है कि रिक्वार्मेंट्स क्या आएगी तीन चार रिक्वार्मेंट्स बता हूँ उनी पर यह और है यह मैंने कह रहा है यह सिलिबर्स गाइ लेबर्स आता है उसको जरूर देखा करें स्ट्रक्चर को मेरे पास है वह आपके पास केसे और उसकी रिक्वार्मेंट्स भी आपको पता है लेकिन एक छोटे से अलफास से लफ से पूरा का पूरा सेंटेंस का मीनिंग चेंज हो जाता है अच्छा बड़ा अब यह और यह नॉलिज बेस्ट की क्या रिक्वार्मेंट्स होती है एक्स्प्लेंट्स डिफाइन देश इस तरह की कुछ चीज़ेंगो तोटली याद करने वादी है वह मैं आपको नोस में दूँगा आपको उसी में से चीज़ ज्याद है नहीं एक चीज़ एक चीज मैं आपको बचादा चलू किट दोनों लेनी है कौन सी बीपी कैपलें ह अजिए हम क्लास में केपलें की किट कर रहे होगे सीयरकी अचा दूसरी बीपीपी की किट भी आप कर लें मालोंने ये च्शे पास पेंपर रखें तो खोड़े य। पास केपलेंट वालों य। उनके answers में, जो Kaplan के answer लिखे हुए ना, वो Kaplan के नहीं है, वो examiner के answer है, किसके है, examiner के answer, और BPP की kit के पीछे जो answer लिखे है, वो BPP के अपने riders के, I best समझे, so that is why I prefer to read the answer, किसका, Kaplan का, क्योंकि वो Kaplan के है, वो है किसके, उसने examiner के answer पकड़े, उन सब कंपाइल करके Kaplan publishing हुई है, हाई बास समझे, हाँ, मैं BPP की kit इसलिए बोल रहा हूँ, अच्छा, उसके भी answer बड़े जबरदस्त है, ऐसा नहीं है, लेकिन मैं यह चार हूँ कि देखो, हमने answer किसको करना है, examiner को, तो एक अंग्रेजी लिखने का अंदाज है, उर्दू में भी अंदाज है, आप कैसे है, कैसा है बे, तू कैसा है, तो इसी तरहीं के अंदाज है, तो इसी तरहीं से उसी पैटरन पर आप लिखने की कोशिश करें, जिस पैटरन पे किसका अंदाज है, examiner का, that is why I prefer the Kaplan kit अचा, secondly, MT की उसका से प्रैक्टिस करोगे, दोनों गेट से, in class, in class, we will be solving Kaplan kit, कौन से के, पर आप बीपीवी केट के, MC किस बज़रा करेंगे, बागी वो जो पैटरन चलता है, अच्छा बटा, अभी तक हमने F8 के उपर बात ही नहीं किया, अब मैं यह समझ रहा हूं कि यह कुछ भी अब आजाने लगा, this handout is very much important, मैंने थोड़े जर पहले भी कहा था, उसकी reason यह है, हो सकता है, यह handout आज complete हो, यह पर्सों की class तक, लेकिन यह पूरा का पूरा audit है, बहुत ध्यान से, एक एक जीसको आपने इस चीसको समझना है, let's start आगे बढ़ते है, आगे प्रेज नमबर टू, यह क्या लिखा वैट है, basic overview, लेकिन यह basic नहीं है, पूरा course है, almost, almost, some basic overview, अब जरा यह चीज़ सुनिये, क्या चीज़ है, basic overview, अच्छा मैंने आपको काता है, इस paper को पढ़ने से पहले, कौन-कौन से paper की knowledge जलूरी है, अच्छा है, और F1 और F3, F3 में, जो आप लोगोंने basic accounting पड़ी, क्यों important से F3 की थोड़ी दर के बाद दताता हूँ, और F1, F1 में कौन-कौन से topics, जैसे मिसाल, और F1 का भी हिस्सा दो, syllabus का हिस्सा दो एरियास में तूटे है, को ते people management, वो नहीं motivation, leadership, appraisal, training and development, वो हमें नहीं चाहिए, side पर रखो, F1 का दूसरा पहली, वो भी नहीं, personal effectiveness, corporate governance, internal audit, internal controls, और most important ethics, पढ़ा है, ethics, self-interest, self-review, वो पूरा का पूरा copy-paste है, प्लस कुछ addition, मुझे पता है, वो याद भी नहीं हो नहीं, बहुत सारी चीज़े है, यहर मेरी बास सुनो, मैं यह अजिम नहीं कर रहा के, आप सब को याद है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा, कि बटा, यह आपने पढ़ा था, I will be starting from A, बिल्कुल बच्चों वाले तरीके से start करेंगे, A to Z start करना है, जी, जी, control, security and audit and all that stuff, वाले areas है, ठीक है, auditory का क्या लगे है, motivation and leadership से, बस ठीक है न, खैर हो गई, अब आते हैं बेटा, यहाँ पर some basic overview, बहुत ध्यान से समझीएगा, प्रीश, पहले तो आप मुझे यह बता है, किसे कहता है, एक चीज़ बटा, यह, F2, F5, F6, F7 नहीं है, कि मैं आपको calculation मताऊं, आपने copy किया, ठीक है, और ख़तम, नहीं, इस सा two-way communication theory, आपको answer जरूर करना है, गलती से you have to answer, मुझे एक बात यह बताईएगा, what is audit, what is in your mind, audit क्या है, पंड़ना नहीं कुछ भी, क्या ह पात, company किसकी है, shareholder की, अजब कुछ चीज़े मैं आपर लिखूंगा, तो आपने साथ-साथ लिखना जरूर है, देखो भाई, सबसे पहला point, यह जो आपके पास company है, ठीक है, मैंने जब दीका company तो understudy कौन सी है, PLC, बहुत सारी चीज़े बिटा लिखनी है, आप देखो, अगला page आपको खाली मिलेगा, वह हम लिखेंगे, इसमें, कुछ चीज़े, यह पूरी लिखनी है, कुछ चीज़े आपके पास लिखी भी है, तो यह बहुत important है, annotate करना, लिखना, चीक है, company, सबसे पहला point, यह जो PLC है, यह owned by shareholders, लेकिन बेटा, इसको run कौन करता है, board of directors, ज्यादर बास समझ में आती हैं नहीं, क्या shareholder का यह right है, कि उसको साल बाद हिसाब किताब मिले, हाई या ना, I do repeat, क्या shareholder का यह right है, कि एक साल बाद उसको उसकी investment का हिसाब मिले, yes sir, उसका right है, yes sir, उसका right है, कि साल बाद उसको उसके हिसाब, उसकी investment का हिसाब दिया जाए, बेटा ये जो आपके पास Board of Directors है ये produce करते है क्या FS Financial Statements जरा मुझे याद दिलाओ Financial Statements में कितने elements है पाज, name them Simple, Balance Sheet Income Statement Cash Plows Changes in Equity and Notes to the Accounts इन पाचों चीजों के बंच को हम क्या कहते है Financialist Supplies सवाल Sir, ये Board of Directors जो है न ये produce करते है Financial Statements किसके लिए इस पूरी जर्णी में मैं आपको टॉपिक तो समझाऊंगा लेकिन कुछ एक्जाम्बल्स भी क्रियेट करके आइसस आपको आइडिया हो जागा एक दू क्लासेज में एक काम ज़रा ये रखिएगा इस पूरी जर्णी में यू पीपल आर्दा ऑडिट है आप कौन हो और मैं हारिस सनीफ लिमिटेट कंपनी हो शेरोल्डर घर पे सो रहें मैं कंपनी चला रहा हूँ मैं हारिस आइम रनिंग दी कंपनी डिरेक्टर्स मैंने एफस बनाई और शेरोल्डर के लिए तयार की भी मेरी टेबल पे पढ़ी है सवाल क्या इस पाइनेंशल स्टेटमेंट्स में क्या इस फाइनेंशल स्टेटमेंट्स में गड़बर हो सकती है गड़बर को इंगलिश में क्या बोलेंगे मिस्टेक नहीं बोलना क्या फाइनेंशल स्टेटमेंट्स में मिस्स स्टेटमेंट्स हो सकती है या होगी लिगो दो अलग अलग बात है यही वह थूरी के तोड़े तोड़े अलफाज है जिससे पूरा का पूरा अलसर एक अलफाज से भी जो एक लाइन है वो मतलब चेंज हो जाएगा सब्सक्राइब घंडा फइनेंशल इस्टेंशे ड्रोड्यूसर यू गाइस आटा आप लोगं बाद में आना मैंने फइनेंशल इस्टेटमेंट्स में किस Sven. iterations यह सब्ना मैं मैं लिखता हूं में इसको बता है नहीं है जिस दौर में इधर पी एलसी का कॉंसेट भी नहीं था कारोबार तो तब उता है इस किसम की दी वह सिंपल इसाब किताब तो पॉलिट का कॉंसेट जेनेरेट कैसे हुआ था बहुत टाइम पहले जब इन चीजों का तसवर भी नहीं था आप एक कारोबार कर रहे हो मिसाल आपकी एक शौप है दुकान है कारोबार तो जब बहुत अर्से से चल रहा है मैं हारिस आया मैंने का भाई ये मेरे पास कुछ प कारोबार ये समाल रहे हैं हिसाब भी यहीं बना रहा है तो हिसाब में क्या हो सकती है थेरा वेरियों सकती है तो मैंने उस सहायबम को लिया इन सहाब के पास गया एaur जो सहाब में यह सो एक इससे तो मुझे कसली मिल गई क्या मिल गे लिए करो скор o lifetime Army आजबक्र रक्टिश क आइस्ता आइस्ता जैसे जैसे तसवर आना शुरूआ इस चीजों का तो audit करवाना कानूनी requirement बन गई है क्या बन गई है यानि कि इस चीज को audit कहते है ना audit means financial statement को चेक करना किसको चेक करना अलफास पर और से सुनते जाएगा जहां जो लिखना है तब मैं बोलूँगा लिखना सुनने पर जादा फोकस जाए सर हुआ यह कि जो भी financial statements बनाई जा रही है जी जी उसमान ठीक है मिल जाएगी बेटा जो भी financial statements बनाई जा रही है आई डू रिपीट अगें कंपनी किसकी ह समालता है चलाता कौन है और board of director produce कर रहे हैं क्या तो finance में क्या हो सकती है हो सकती है अब shareholders कौन है वो are shareholders अब हम public तब ही तो इसको क्या बोलते है पब्लिक पब्लिक लिस्टेग कंपनी है अब जा गोड़ से सुनना पब्लिक लिमिटेड है यह एक shareholders को हिसाब किताब देखना नहीं आता उसकी वज़ा पता है किया है shareholder है अवाम पब्लिक पता है उसमें कौन कौन है उसमें एक student भी shares purchase कर सकता है यानि आप उसमें एक teacher भ उसमें housewife भी हो सकती है और वाई shareholders are the public सबको fs पढ़ना नहीं आता नहीं आता वो सबको fs पढ़ना नहीं आता तो होता क्या है सिर्फ इन लोगों की तसल्ली के लिए किसकी हम लोग एक external party को पॉइंट कर लेते हैं फिर उसका पूरा का पूरा प्रोसेस है कि auditor कैसा पॉइंट होता है कानुनी दरीके कार है जो हमारे course का इससा इससा को देखेंगे फिर से रिपेट सिर्फ shareholders की तसल्ली के लिए कि shareholder को शक है कि उनके हिसाब में क्या नहीं है क्या हो स सकती है तो मैं तीसरा बंदा पॉइंट किया कि वो किस चीज़ को चेक करेगा अब मैं आपको आसान लेंग्विज में कहूं वाट इस ऑडिट ऑडिट का मतलब क्या है चेक करना तुमने दुबला वैरिपाय किसको वैरिफाय करना कि फाइनेंशल स्टेप्मेंट को वह बहुता है इंटरनल ओडटर को हम उसकी बात नहीं करने हम कौन है एक्स्टरनल ओड़िटर आएं अटेंशन से सम बेसिक पॉइंट्स पर जरा आएं एड़िटर क्या है बिटा असटर्णल टू धा कंपनी यानी कि क्या है external firm अच्छा यहां देखेगा excuse me यह लिखना जरूर यहां पर डबा बना ले बेटा एक होती है आपके पास audit की firm हा या ना और बेटा जो एक होगा client company क्लाइंट company यानि के यह company है जिसका audit चल रहा है जिसका audit चल रहा है उसको क्या बोलेंगे बताना clients that's it client बता है क्यों ज्यांसा सुनना client क्यों who are you people आप कौन और अडिटर excuse me who are you मैं हरिस clients right shareholder ने बोला है हरिस भाई audit करा कर दो क्या करा कर दो that's it तो मैं आपको audit की फीस दूंगा ना तो मैं आपका client हुआ आप हम होगे रिपेट हुआ रही हुआ जल्दी बोले आप कौन मैं clients पूरी जर्णी में यह examples हमारे पास चलती रहेंगी सबसे पहला point तो यह है पहला point क्या लिखा हुआ है और डीचर इस एक्सटर्नल टूदा कंपनी कि यानि के कौन है यह एक्सटर्नल परम नंबर डू ऑडिट किसका होता है कि इस आफ अब एक मिनिट मेंट करना कि फाइनेंचल स्टेटमेंट के आगे एरो मारके लिखेंगे घितने ऑफ यह पिनिया की बनती है फानैचल स्टेटमंट इस घ्हाएं अजurar आप र्यालीटी में बाहत करो और आ नहीं है हमेशा बिटा कुछ भी मेंशन नहीं है हमेशा वह क्या होगा वान ये अचा बिटा जो तीन चार बच्चे अभी आए ऑनलाइन क्लास में मैं देख रहा हूं रेगुलर एटेंडेंस मैंने लिंक शेयर के उसमें यह हैंडाउट डाउलोड कर लेना अच्छा जी बेड़े दोबारा हूं आपको जल्दी वोलो ऊडिट वार्ट किसका हो रहा है किसका क्लाइंट गंपनी का नहीं हो रहा है और फानाइस इस विमिंट्स कौन सी है वानियर इसे ड़न मतलब क्या है और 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 इस अड़िट चेक्वाट्स वह पाच्छो तीज़ है इंकम स्टेक्मेंट बैलेंशीट कैश्प्लो चेंज इन इकुटी नोट सुदी अकाउंट इन सब को आपने चेक करना है और सोना है था और तीजरा पॉइंट जो मैं अल्रे सब्सक्राइब करें अब इतर आजए को जगा खाली है मिस्स स्टेटमेंट के बारे में लिखना है अब आते वहरी सिंपल बहुत बहुत बेसिक एग्जांपल से आपको मैं एक्स्प्लेंट कर रहा हूं जड़ा यह देखें आई इस टू वेट कीजेगा यह पहली दूसी क्लास में बच्छों वाले स्टेट सींसी क्यूज आजए एक्जांपल आती है बेटा लेट से कॉपी नहीं करना एक मिन वेट कि कॉस्ट तुम्हारे पास 15 और एनर वी यह बारा मिसाल इंवेंटरी बड़ी कितने पर वैल्यू करना है लोगर पर बाराप है अश्य मैंने इसको बन्रापे कर दिया कि किसमें कर दिया कि होना कितने पर चाहिए कर दिया पंद्रा出來 है क्या मैंने अफ्नी इुआ हैं कितने इंवेंटरी को सच्छी सब्सक्र और कर दो कर देंटे रिएग तरा एक और मिथा कि मैंने अपने employees को ट्रेनिंग दी पाचाजार उपेगी क्या दी बेटा ट्रेनिंग दी आट्रेनिंग की अच्छीन खरी कि में वाला ट्रेनिंग लिए यह उप्रेट कैसे होती है ले मैंने इस 5000 को क्या पिटलाइस कर दिया क्या कर दिया त्वरी मुझे पता है आपने पढ़ा है F3 में accounting standards आया ना लेकिन मुझे ये भी बता है कि आप लोग भूल चुके हों मुझे ये भी बता है मैं बहुत basic से start करूँगा जब इसका time आएगा अभी फिलाल वर्वली examples सब्सक्राइब इसको अब इसको ने टैक्स पे किया वेहिकल में लेकर आए इदर रखा इंस्टॉल किया वो सारे खर्चे क्या होते हैं ट्रेनिंग दिया यह क्या होना चाहिए expense मैंने इस तो गलती से उसको भी capitalize कर दिया है सवन किया यह मिस्स स्टेटमेंट है आई यह 16 क्या कहता है बाइजान ट्रेनिंग को आपने expense करना है capitalize नहीं करना है आई इसकी बात नहीं मानें अपनी चलाई तो आई इस और उसमें जो difference है वो क्या है मुझे बताए मेरी इस हरक से impact क्या आएगा profit बढ़ जाएगा क्यों कि पांच हजार रुपे जो expense होना चाहिए वह expense नहीं है पांच हजार रच जागा तो profit बढ़ेगा पांच हजार रुपे से तो मना expense की बदर डाल दिया acid में तो acid भी बढ़ जाएगा कितने से मिस्स स्टेटमेंट है ना और इस्टेटमेंट अंडर इस्टेटमेंट है एक्सपेंसिस की एक्सपेंसिस को अंडर इस्टेट किया और प्रफिट को एक्सपेंस को अंडर इसेट गया ना भाई तभी तो प्रॉफिट ओवर इस्टेट होगा यानि कि वाट इस मिसस्टेटमेंट भाई जान मिसस्टेटमेंट में आपके पास दोनों चीज़े आती हैं ओवर इस्टेट और अंडर इस्टेट अब यहां पर मैं लिकरा हूं बेटा वाट इस मिसस्टेटमेंट इसका सिंपल यह है इट इस दाट डिफरेंज इट इस दाडिफरेंज बिट्वीन हां जी पेटा किस का डिफरेंज है बता है ये अकॉंटिंग इस्टेंडर्ट इस्टी अकॉंटिंग इस्टेंडर्ट्थ और अगाउंटिंग एडॉप्टेड बाए अगर उसमें कोई फरक है ना चाहे ऑगर का चाहें अंडर का तो उसम्हां क्या कहते है मिस्स स्टेटमेंट्स कहते हैं मिस्स स्टेटमेंट का मतलब क्या है फाइनेंशल स्टेटमेंट्स में ओवर अंडर स्टेटमेंट हो सकती है मुम्किन है भाई हो सकती है अब एक सवाल यहां पर इस जगा पर इतनी सी जगा पर मैं लिखंगा तुछ एक बात पर लिखंगा यहां पर यह मिसस्टेटमेंट मैं जानमूच के करूँगा या गलती सी थोड़ा आपको खुद जवाबाना शुरू होगे मिस्से्टमेंट का मतलब क्या है? किसकी खिलाफ वर्जी करना? आई एसब की खिलाफ वर्जी करना एगडा इस दा मिसस्टेटमेंट ठीक है आई एसस की खिलाफ परजी करना इसा मेंस स्टेटमेंट यह जान बूझके किया तो फ्रॉड नहीं डैसा मैने पुलेशन जान बूझके किया व्रॉड तो बड़ा यहां पर मैंने लिखा कि यह जो आपके पास मेंस स्टेटमेंट है दैड इस ड्यूटू एर यह प्रॉड और गरके लिखना है एरर यह प्रॉड गलती से हो गया जान बूझके गया फ्रॉड मिस्स स्टेटमेंट आई एस की खलाफ परजी जो आई एस कह रहा है वो नहीं अपनी चलाई ठीक है डैस सब्रेंग एक और एक्जामपल वह आप सारे बच्चों को यह बेसिक चीज़े तो पदा ही है विटा सेल कब रेकगनाईज होंगी मैं को एक्जामपल दे रहा हूं और कोई बच्चे इसको लिखेगा कुछ नी जो लिख रहों लिखना सिर्फ वह यह बिटा मेरी कमनी का यह रेंड 31 दिसंबर क्या है दोजार बाइस एकत्यस दिसंबर दोजार नाइस इन सहाब ने मुझे पर्चेज ओड़र दिया क्या दिया 29 दिसंबर वो यह प्रोड़क्ट इसको खरीदनी है मैंने का ठीक है जाओ समान आजाएगा एकत्यस दिसंबर दोजार बाइस यह दो दिन पहले आया और दिया चला गया मुझे अभी प्रोड्यूस करना ही है मैंने का तुम जाओ अगले महींने माल भीजवाद हो इसको क्या बता यह मेरा यह रेंड क्या है क्या चीज़ हो तो मुझे पर रिपोर्ट करना हुआ गया मैंने इंसाब को समान डिलेवर किया 20 जनवरी 2023 को 20 जनवरी 2023 सेल कब रिकॉर्ड होती है जब गुड्स या सर्विसेस डिलेवर हो गया है मैंने 29 तारीख को उनको यह का था बाइट तुम्हें समान मिल जाएगा जाओ इस पैसों की बात नहीं पैसे तो यह अगस में देगा ना अगले साथ 12 मैंने का टाइम होता है मैंने 20 जनवरी 2022 को समान डिलेवर किया और मैंने का अब यह समान तुम्हारा हुआ यानि के रिस्क और रिवर्ड्स जिसको हम एक लैंग्विज में बूलेंगे कंट्रोल क्या बूलेंगे आज से यह माल तेरा अब मुझे बताएं सेल कब रिकॉर्ड होता है एड़ टाइम ऑफ रिसीविंग दा ओडर या एड़ टाइम ऑफ कंट्रोल पास जब कंट्रोल प इसमें जो भी आपके पास f8 में अकाउंटिंग का लेवल आएगा आपको पताएंगे केस दी जाएंगे तीन चार पाच्छे लाइन होगे पर वह लेगा ऑड़िट करो क्या गरो फिर आपको यह बड़े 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 पाच्छ आठ पैरग्राफ के भी केसे आएंगे गो लगा ऑड़िट करो कंट्रोल्स का खेर एंवेज तो उसमें जो चीजें होंगी ना हो अकाउंटिंग आपने कहां पड़ी वी होगी एफ त्री नॉट एफ सेवन नेसेसरी क्योंके एफ सेवन और एजबी आर एफ सेवन और दोलों की लेवल की अकाउंटिंग ट्रिपल ए में एक्जामेन होगी यानिके इस वकत हमें जो एफस मिलेंगी पेपर में वो किस लेवल से होगी मुझे बाव बताओ किदर वो सेल 29 दिसंबर 2022 को रिकॉर्ड होगा या 20 जनुवरी दोज़ार थेष मैंने गलती से 2022 में रिकॉर्ड गर लिया 29 तारीक को क्या है सब्सक्राइट में स्टेट्मेंट है हमारे यह का रैवीडियू और जिस यह का हफ था उसका अंधर यह भी क्या है मिस्स स्टेटमेंट की है आपने घलक टाइम पर रिकॉर्ड गिया है घलक एक्रूल कॉंसेट को आपने है eah एक्रूल गॉunda जब ट्र्रंजेशन पूरी और रिकॉर्ड फिंदन अगे बढ़े सर यह जू मिस्स स्टेटमेंट है जी बिटा यह जो मिस्स कॉन करता है और अडिटार और और अडिट किसका हो रहा है फाइनचल का लेंड की एस का क्यूं हो रहा है क्यूंकि फाइनचल इसे रोल्डर की तसल्दी के लिए यह नीचे लिखा वह बैठा नेक्स-पॉइंट तिक करो उसको टिक करते जाओ प्रिण करता है किसचीन कि सिस्टी जात करता है है कि काहीं सबद्राइब अ है कonstente मिसस्टीटमेंट तो नहीं है मिसस्टीटमेंट तो नहीं है इट इस दा लीगल रिक्वार्मेंट फॉर पी एल सी टू लीगल रिक्वार्मेंट है। बेटा यह ओधितर को भरती कौन करता है। शेरोल्डर अपॉइंट करते हैं। कहा। उस महफिल का नाम क्या है एजी एम। और इस। एन्वल जनेरल मीटिंग। बेटा यह मीटिंग क इसके दर्मियान है। शेरोल्डर और कंपनी के दर्मियान। उधर ही इलेक्शन सिस्टम मेरे खाल में आपने यह उदर पढ़ा था है। एफ़ोर के अंदर अपॉइंट्मेंट वगारा का तरीखा। एन्वेज। ऑडिटर अपॉइंट किदर हो रहा है। एजिएम में। कौन अपॉइंट कर रहे है। शेरोल्डर जी बटा यहां तो बात क्लिर है। अब प्लीज डोंट रीट डोंट रीट फर्दर लुक एट मी यहां पर मुझे सिर्फ आपका आंसर चाहिए यस या नो में। क्या ऑडिटर यानि क्या आप लोगों का काम फ्रॉड को डिटेक कुछ बच्चे करना है। स्टेट करना है डांसर इस नो प्रॉड को करना नहीं अब आपके छोडी सी एग्जाम्पल बताऊँ तो आपको फिर वो एक्जाम्पल से बिटां खेक्राया होगी बिटा लेट से फौर इधर सुनिये का यहाँ देखें आज्यूम करो है यह कॉपी शॉपी नहीं करना सिंप में खुरी और इसकी कंपनी में फ्रॉड हो गया है मैं इस वह इस कंपनी में क्या हुआ है बैंक हो क्या चौरी हो गया बड़ी सी कंपनी किसी ने पता नहीं किसी भी किसम का क्या हुआ है जो आप लोगों को दे रहा हूं सब यह समझना असान हो जादा है पहली ग्लास में अज्यूम करो तो हो Document With Right मुझे पता लगा किए मेरी कमपनी से एक लाग पर चोरी हुए मैं बड़ी कोशिश ही में गुढ दूर यह हूँ Mघे मेरी कमपनीमे छोर मिली नी रा क्यों मिलनी रहा मैं आपके पास आया आप बच्चे वो हो क्या यह पॉडिट पर्म के बेंग आपको बता है न चार लोगों के निशनल है कालू पपू चार लोगों के नाम निशनल है के पी एंग जी फॉर एक्जामपल मैं आपके पास आया मैंने बोला के पी एंजी फॉर्म मेरी गमनी में फ्रॉड हुआ है सारी दासान बदाई और मैंने आपसे का कि यार आप आके फ्रॉड को डिटेक्ट करों आपकी जो भी फीस थी वह आपकी मैंने फीस पे कर दी अब आप बच्चे इधार आ रहे हो attitude is very important attitude is the mindset ठीक है क्या रवईया लेकर आ रहे हो दिमाग में फ्रॉड है या हो सकता है है हो नहीं सकता है क्योंकि मैंने आपको बोला गया था मैंने आपसे कहा था कि मेरी कंभी में फ्रॉड हुआ है मुझे मिलनी रहा चोर और चोरी आप ढूंड़ो आके आपने कर ठीक है आप कल से आए हैं वाट्स इन यूर माइंड राइट ना इस बियर आफ रॉड और दियर में भी दियर इस अप्रॉड है इस अप्रॉड है अब एक चीज़ होती है जैसी सोच वैसा बिहेवियर ना जैसी और एटिटूड वैसे और बिहेवियर अब आपका अंदास डिफर ठीनी है हमारे कोर्स में है एक फ्रणिक ओडिट आजाल लेंगेज में देफिनेशन नहीं इस फॉर्णिक और भिवी उल्य आप आए आप ने बिल्कुल पुलिस CID की तरीके से सोचा आपने CCTV पूटेजिस देखी ये वो तहम बहुत सारी चीज़ें तीन-चार बाते बोलों ज़रा ध्यान से सुनना आप सबसे पहले ये पता लगाओगे कि चोरी कैसे हुई है चोरी कितने रुपे की हुई किस पर शक जाना चाहिए मैक्सिमम हद तक कोशिश की चोर को ढूंड़ के पुलिस के हवाले करना ये सारी जो चीज़ें आती है आपके पास ये किस के स्कोप में आती है जिसका हमसे कोई तालुक नहीं आप कौन है दोंट से यू आर ऑडिटर से यू आर एक्स्टरनल नहीं हो कौन नहीं हो फारेंसिक ऑडिटर नहीं हो तो इस वक्त में आपको यह चीज़ बताने जा रहा हूं कि एक ऑडिटर का काम फ्रॉड को डिटेक्ट करना नहीं है अब दिहान से सुनिएगा दिहान से इधर है यह जो आपके पास यह शुरू की लाइन जरा यह चोड अब इसको रोग के रखना इस पॉइंट को यहां तक बास रही है मैं आपको दरना पॉइंट्स को रिलेट करके बता रहा हूं अब इदर आए इस वाले पर आओ ओडिटर टेस्ट करने के बाद ओपीनियन एक्स्प्रेस करता है नो पर अगये गैरेंटी और ओपीनियन में मिसाल आप इदर आप मुबाइल खरीदे रहों इन से मैं बिला वज़ा बीच में आ गया मैंने कहाँ खरीद ले मेरी जमेदारी है मतलब मेरी गैरेंटी है इससे फोन लिया खराब हो गया नहूं इस रिस्पॉंसिबर वो बंदा नहीं मिलना तो आप मुझे बोलोगे ना क कि सर आपने गैरेंटी भीटे अब मुझे सके पैसे कॉंपंसीट करके ने सववाद केरेंटी不 atención देता और से कि गैरेंटी देना अलाउड नहीं क्या नहीं है अब आप मुनों किसंने अलाउड नहीं किया उसके लिए वेड़ करना एक सगीं Right हम एंक क्या है कि SUBSCRIBE इंटरनेशनल यह वो है पेपर F3 F7 एक यह है आईएस है आईजा आईजा किसी खाथून का नाम नहीं है आईजा क्या है इंटरनेशनल इस्टैंडर्स और यानि के फाइनेंशल स्टेटमेंट्स को प्रिपेर करने के स्टैंडर्स है और इसका ऑडिट करने के भी क्या है एफ त्री में आप क्या पढ़ते थे आईएस वन आईएस टू इस तरह ना हम नहीं क्या पढ़ने आईजाज कि बहुत सारे ना यार एफ एट और ट्रिपल एक अंदर यहीं सारी चीज़ें थी सिकति साइज आज है हमारे पास सिकतिस या बत्यसा कुछ है अब सुने एक सेगेंड हमें गैरेंटी देने से कौन मना कर रहा है इंटरनेशनल अकांटिंग इंटरनेशनल इस्टैंडर्स अभी फिलाल यह नहीं लिखना अगले हैंड आउट पर यह चीज़े सारी लिकीवी मिलेंगी इदर आजो बिड़ा दुबारा ऑडिटर ऑडिट गरने के बाद क्या एक्सप्रेस कर रहा है और गैरेंटी में फरत क्या है लेना अलाउट नहीं तो अडिटर के एक्सप्रेस करता है ओपीनियन ओपीनियन मींस है राय उर्दु में मेरी यह है कि यह सही है यह नहीं है वटावड़ दूंच अब टूंच अबट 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 ऑडिटर ऑडिट एंड पे क्या चीज़ नहीं देता गैरेंटी क्या चीज एक्सप्रेस करता है इन माई उपीनियन मुझे लगता है यह है यह यह आगे अब बच्छे इदर आएं बटा अब बच्छे दर आयेगा अब बुश्र एट्स अस्लाइट चेंज एट्स अस्लाइट चेंज रिलेटिटी तो दॉड़िटी स्टेंडर्ड बागी सारी चीज़ें मैं आपको बाद में बता दूंगा अब इस ठीक है अच्छा बिटा अब ऑडिटर चेक एफस एंड दें देर आफ्टर एक्स्प्र चीज़ एक्स्प्रेस कर रहा बोलूं कि क्या चीज़ नहीं दे रहा एंडि देना लाउड नीए ओपीनियन देना है ख़तम फ्रोड डिटेक करना काव मैं नहीं इस एडू चेकदा अब वेड़ करना में बड़ा यह ओपीनियन है ना ओपीनियन की नीचे एरो मार्के लिक को अगरे प्रूएंट फिर कि वेश्चन मार्क लगा देना कि क्या आपकी फाइलेंशल स्टेटमेंट अच्छ है या नहीं है अग्यावला मैंने सच है या नहीं है आपका कम फ्रॉट पकड़ना नहीं है आपका कम सच की तलाश है मिसाल मैं आपके छोड़ी सी एक्जामप अगर से सुनना वह वह फॉरेंसिक तो नहीं कर रहे ना आप फॉरेंसिक को दिमार्ट से निखा दो तो यह मेरी कंपनी के साथ सेनेरियो पर मैं फिलाल फॉरेंसिक का लगस अडा देता हूं और यह सारी चीज़े अडा जाना हूं तेक है मुझे चोटी सी बात बता हुआ ह कि अगर्वे का कैश मुझे अजय है कि हर चीज की न वहती है अकाउंटिंग ना मतलब गया है और डैपिनेशन ही बताने से लैंग्विज आप बिजनेस ऑर यह बढ़ ठीक है अकाउंटिंग यह जो हुआ है जो है जो भी एक्टिवीटी हुई है। उसको क्या करना है हुआ इस को क्या करना है पि Daar ईक्रूप्सी लूब क्या है। नुक्सान है इसकी मैं एंट्री बनाऊंगा पी एन एल डेबिट कैश्ट क्रेडिट और आगे मुझे लिखना चाहिए कि यह प्रॉड एक्सपेंस को राइट ऑफ किया डवली ओर राइट ऑफ किया है आया ना नुक्सान डेबिट पैसा क्रेडिट देले हैं आया ना कि क्या यह एंट्री सही है या गलत है सही है अब आप बच्चे कौन है बढ़ा हुआ यू और यू और ऑडिटर अपकी नॉलिज में यह चीज आई कि एक लाक रुपे कैस्ट चोरी हुआ है अब आप कोई तर्की मत निकालना कि आप चोर या चोरी को ढूणने जाओगे बिल्कुल भी नहीं सही है आप मेरे पास आए आपने बोला है सर हमें पता लगा है कि आपनी दमनी में लाग और देला मैं फाइनेस डिरेक्टर फाइनेस मैनेजर मैंने का जी आपने फिर यह डेट है यह क्रेडिट है यह एंट्री मैंने लिखिए ठीक है सही है आप लें देखा प्राइट एक्सपेंस डेट कैश क्रेडिट सब कुछ आपने बोल दिया फैनेशल स्टेट्मेंट रूइंट के है हुआ क्या है चोरी वाटफन चोरी क्या मैं अपने शेर होल्डर् इसकी डिस्क्रिप्शन भी दी हुई है जी आर यान आपने सभी बोलाद का नोट्स में इस एफस को खोलेगा उसने नोट्स में पढ़ना है क्या शेर होल्डर को पता चल गया प्रॉड वहाए है तो हुआ बटा जलदी बताएं बोलो हुआ क्या है प्रॉड्ड मैंने शेर होल्डर को खबर भी क्या दिये प्रॉड्ड की सचे जूड है आपने बोल दिया फानेशल इस्टेर्मेंट दार प्रॉइंट्फियर केस्टू मैंने यह इंट्री नी बनाई सब्सक्राइब ने यह गोड़ीं सब्सक्राइब फ्रॉड वर्ट हुआ है क्या किया थे अधर को अगर मैं शेर होल्डर को बनाऊंगा कि प्रॉड हुआ है तो उनका मेरे पसे ट्रस्ट उट जाएगा आया ना तो यह थोड़्ित किया कितने से एक लाग से और रिस्टर्च एक्स्पैंस मैंने डेविट कर दिया नवे से और ट्रेनिंग एक्सपैंस डेविट कर दिया सौसे सवाल क्या एंट्री बेलेंस है लाकॉंट भी बेलेंस होंगे आया ना हुआ किया है हुआ कि मैं अपने शेर होल्डर को बता क्या रहूं ट्रेनिंग ट्रेनिंग और रिसर्च और डिवलप्मेंट ट्रेर होल्डर्स बेवकूफ बन जाएंगे पता है क्योंकि मैं कोई अपनी चीज आपको पता है यह नहीं हर एक फीगर के नोट्स हो तो यह भी जूट लिखना पड़ेगा तो शेर्वलडर पता है क्या समझेंगे रिसर्च हो रही है क्या हो रही है कल को नया प्रोड़क्स बनेगा और पैसा लगा है चांस है के नहीं है इसी को तो कहते है कि यूजर्स का एकनॉमिक डिसेशन आपकी फैनाइंशल स्टेटमेंट्स पर डिपेंड कर रहा है यस और नो एकनॉमिक डिसेशन पैसों वाना हुआ कि मैं श्रेवलर को क्या खबर दे रहूं रिसर्च ट्रेनिंग वो तो खुद में ही लगाया क्या मैंने जूटी खबर दी इसके अलाइदा नोट्स बनेंगे इसके अलाइदा नोट्स बनेंगे इसके अलाइदा तो हर एक जूट मैंने तुन्हें सारे जूट लिख दिया हाँ या ना एंट्री वैलेंस का मसला नहीं है लेकिन एफस में जो कुछ लिखा व वह बताओ और जो है वह बताओ और जो है वह बताओ इसको हम लोग इंग्लिश में क्या बुलेंगे अभी कोई मुझे से पुछ रहा है मैंने वहला एक बज़ गया है सचे जूट है और मैंने वहला इस वन फाइब यह जूट है वन तो है लेकिन पूरी बात बताओ बिटा जो हो रहा है वह उन्वर्म करें तो अटीटर का काम परोड को डिटेक्ट करना नहीं है फ्रओड डिटेक्ट में पते क्या चीज़ा आती है चोरी कहां हुई कैसे हुई किसने की किस परशाथ पुलीस तक पहुंचा ना इस इस दापर डिटेक्शन जो कि आपका काम आप आए आपको पत दुबारा से ऑडिटर ऑडिट करने के बाद अच्छा यह जो मैंने अरकत की है दिस इस कॉल जान कुछ के किया है या गलती से अब बाई तिनी समझदारी से गलती कौन कर सकता है यह तो वाट इस दिस दिस वाट मैसे स्टेटमेंट दूडू है वाट समझें अब आजए बिटा नेट्स इधर आजओ सारे बचे बिटा नेक्स इसमें उपर आ जान दुबारा से जर्रा मुझे रिपीट करना और इट किसका और है जल्दी बोला स्कूज मी बगैर देखें वोलो जल्दी से किसका और एफ एस का कौन करता है इसकी तसलिक के लिए कि यह कहीं अर्विटर का सिरफ इतना है कि फ्रफाइब कि खूलेंगी इसके मताबिक होनी चाहिए फिर देड में यह चरना आपका गाम है चोरी तकारी आपका गाम नीगिवा इंटरनल ऑडिटर का और रिस्पोंसिबल टुट अपीनियन ओपीनियन ओं फैनेंशल स्टेप्मेंस कि टू एंफिर है यह नहीं और टेस्ट वोट एफस उन यह जो भी छोटे-छोटे इंट्रोडक्शन है यह बाद में बड़े-बड़े आईजाज बन जाएंगे जैसे ऑडिटर किसको बात कर रहा है तो सेंपल का अलग से आईजा है 530 इसका अलग हर एक के अलग-अलग नहीं लिको नहीं सब क्या अलग-अलग आईजाज है मतलब यह पूरा इंट्रोडक्शन हर एक क्या बन जाएगा फीचर में जाके आईजा बन जाएगा मतलब इंटरनेशन सेंडर्ड दो लॉट इपर दुबारा 31 बसे जाएचा कुझ है विड़ा ओडिटे टेस एफ एस और क्या मतलब सेंपल बेसिस अब इत्या है अब पूरी साल में कितनी ट्राजेक्शन हैब हम चलते हैं मिजान बैंक में तारिक रोड़ में आपको क्या लगता है सुबान नौ बज़े से लेके पांच बज़े तक बैंक में ट्रांजेक्शन एक होगी बहुत सारी हैँग जारों ट्रांजेक्शन हैं एक साल बारा महीचे, और टीट करने का टाइम है दो महीचे, तीन महीचे, चार महीचे हो गया, तीन महीचे, नोर्मल यही है, तो में अगर प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, लिए आप एक एक ट्रास्पेस्टिक्शन को, चैट करोगे, मिसाल ले लो, आपकी पूरी साल मे आपके पूरी साल में इतनी ट्रांजेक्शन हुई है सेल्स की पूरे साल में इतनी ट्रांजेक्शन हुई है किस की सेल्स की दो-चार जीर और लगानों भाय ये लो सवाल कि आप एक एक ट्रांजेक्शन चेक कर सकते हो बिटा practically possible नहीं है तो AO पते क्या इसका क्या उठा लोगे सेंपल उठा लोगे सेंपल का मतलब होता है अब एक सवाल हुआ है हंड्रेड परशन आइटम में से आपने सेलेक करनी है कितनी पर्सेंट प्राजेशन देखो गए कि सैंपल मींज लेफ देन हंडेट पर्सेंट कितनी पर्सेंट ट्राजेशन चेक करोगे कि 10 20 30 40 50 क्या कुछ भी बोल दो अरे बोल दो आपको कुछ नहीं बता क्या है ट्वेंटी में यार तोड़ा बड़ा अच्छ ऊडिटर अच्छ आडिटर कोने जो सेंपल जाद है मैंने बोल जिया 60 बर्सन केता बर्सन वेट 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 अब और की मर्जी है कि आपने शेंपल विस्ट में ट्राजेक्शन उठानी है तिक है और हर जगह सेंपलिंग चलती है आपने एक टूमेर कुछ क्राइटेरिया थे पूरा का पूरा आईजा है इसके उपर सेंपलिंग चलती है आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हो कपड़ा खरीदना है चाव लाता कोई स्वर किसम की चीज़ें खरीदनी है तो क्या हंड्रेट परसंट चीज चेक करते हो शोमीदा सेंपल ओके इसका ओडर दे दिया ऐसा ही होता है ब्लेट टेस्ट कराने जाते है तो उसमें भी क्या होता है जाते है अच्छा सेंपल टेस्ट होता है ओपीनियल पूरी फानेंशल स्टेटमेंट पर आजया है ऐसा ही है ना कभी ऐसा नहीं होगा यह स्क्षण का सैंपल लिया अप्र उसको टेस्क करेगा लिबाटरी में ले जाकि और वो रिपोर्ट के बेटा रिपोर्ट पुर्पोर्ट आजेगी उसमें यह नहीं बुलेगा कि वह इतना जो खुन सेंपल नहीं उसमें बुलेगा आपके खुन का यह रिजल्स है तो बेटा वो उसके क्या है ओपीनियन लेकिन बेटा कुछ लॉजिकल बात है कि ओडिटर सेंपल बेस्टी मेटीरियल आइटम्स चेक करता है जितने आईटम्स मिसाल 5 ट्रंजेक्शन है बचों इधर पहली ट्रंजेक्शन जो है लेट से बेटा पहली ट्रंजेक्शन जो है उसकी कीमत 10,000 है दूसरी ट्रांजेक्शन की कीमत 20,000 है तीसरी की तीन लाख है चौती की पांच लाख है पांच वी की 30,000 है मुझे पांच में से दो का सेंपल चाहिए ऑब्वियसली इनी को चेक करूंगा ना इसका टोडल कितना बन रहा है तीस और तीस साथ अधार इसका टोडल कितना बन रहा है आट लाख अब मुझे पांच में से सेंपल चाहिए तो बिटा ऑफियसली मैं कौन सा सेंपल करूंगा तो यह तुम्हारी एक अकल होगी क्यार कौन-कौन सी द्वारा से द्वारा आंसर मी ऑडिटर का काम फ्रॉट ढूंगना जल्दी बोलो पढ़ना वड़ना नहीं इदर रियान दो और काम फ्रॉट करना है फिर क्या है पूरी क्या क्या चेक करना यह जो एफ एस में लिखा वो उसके बाद गैरेंटी देना नहीं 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 सर गैरेंटी नहीं और ऑपीनियन और ऑडिटर चेक किस चीज़ पर करता है जी बड़ा ऑडिटर की सैंपन बेस पर कौन से एटम यह और अगे बढ़ो आगे बढ़ो ऑडिटर शूट थिंक और को सोचना है डैट डियर मेभी को जरा स्टार्ड लगाना और लिखो देर इस देर इस लिखो और इसको कट करो अब इसे पास को टैन प्याव है एक बज़े आ रहे हैं अब सबसे पैला पॉइंट आपने क्या लिखा दियर इसको कट किया दियर ने भी पर गयर बहुत पर गया दियर इसका मतलब गया है है वेर में भी हो सकता है अब इदर वेट की देगा स्कूज मी विटा हुआ यू और इन मैंने मैंने इस बनाई है इदर यान से सुनना हूं विटा यह मेरा आपने फैनेंचल स्टेटमेंट से मैंने प्रिपेर कर ली है आप बच्चे आउडिट के लिए क्या अज्यूम करो अगर आपने पहले से माइंड से कर लिया या तो सही का या गलत का तो आपको वही दिखाई देना और आप यह जूम करके आपने बना यह ठीक होंगी तो आपको गलत चीज भी दिखेंगी नहीं से लगेगी आपने पहले से माइंड बना लिया है हर हारी सनिक तुमने बना यह तुम चोर एक नंबर के गलत होगी सवाल आपको क्या चीज नहीं वजर आएगी सही चीज तो बिटा क्या चीज है दियर इस नहीं लफ्स का लिका दियर आपने यह सोचना है दियर में भी एरर abroad और everything genuinely क्या ज्यूम करोगे management honest है या dishonest है you should assume management is neither honest nor dishonest आप आए आपने बुला सरारी सी आपे सापने बनाई है okay ना सही है ना गलत है क्या करोगे चेक करोगे क्या करोगे मैं एक स्टेटमेंट लिखूंगा यहां पर अभी और उस स्टेटमेंट से हो सकते आपको बहुत सारी चीजे जो है न वह सही समझ में आएंगी मजीद देखो बेटा सबसे पहले मैं यहां पर यह लिख रहा हूं कि और शुद्ज थेंग जी बेटा मैनेजमेंट क्या है और अनेस्ट है डिस ओनेस्ट कुछ भी नहीं यार नाइदर ओनेस्ट नौर डिस ओनेस्ट बेटा एक लव्स में यहां पर लेकर रहा हूं कि एक ऑडिटर को यह अरो मार के देखो क्या लिखा मैंने न्यूट्रल माइंड सेट होना चाहिए कि आपका तालुक जो है आपका तालुक बिल्कुल इस चीज़ से नहीं है कि फैनेंशल स्टेट्मेंट सही है या गलत है सोचना नहीं है आपका कंपनी से कोई तालुक नहीं है आप एक न्यूट्रल माइंड सेट हूं क्या हूं इंडिपेंडेंडेंट माइंड सैट नाइधर ओनेस्ट आपने पते क्या करना है एक स्टेट्मेंट जो मैं लिखने जा रहा हूं यह अब पर निटाप नहीं है यह सोला प्रोपर्टी प्लाइट कोई भी आई से यह गैटिए अट्रीएं ऐस्ट क्या इस की स्टेएं ट्रोंटिंग एंडिया क्या गीया एकांटिंग यह वी आकांटिंग है रूट वाइव लिए वाजी अजल्दी वनोग ठीक है गलत है whatever I did, whatever I did, can be, can be what, can be, और, एक छोड़ी सी बात, what is audit, excuse me, आसान लेंग्विज में, मैं आपको एक छोड़ी सी बात करो, यह जो auditor है न, मैं एक चीज लिक रहा हूँ यह, अरत के कि प्रüst नहीं करना, क्या करना, यह एक प्रंब्ट, और अवर्ड, का मंदर कहिे का, डों ड्रस्त, क्या करो, वेरिफाई करो, टरश्ण का, और लेँ, कים सान, मिसाल, बेटा और दुबारा से, उट आडेट क्या लने, रस्ण ही करना, क्या करना है, इस वारिफाय आपको एक्जामपल को अच्छा पीटें ट्रस्ट नहीं करने का मतलब पते क्या है देखो अगर आपने मुझे ट्रस्ट कर लिया ना मैं एफ एस बनाई है आप में जानते हो आपने वाले यार तुमने बनाई है तुम होई एक नंबर कैसे गलत ही तो आपको करना क्या करना है वैरिफाय अब एक दो चार एक्जेमपल मुझे बताना कैसे वैरिफाय करोगे मैं आपसे कहता हूं और यह स्तारी चीज़ें मैं जो आपको कह रहा हूं नहीं मिसाल हम इस बेड़े रूम नंबर जी वन में मैं आपसे कह रहा हूं कि मैं यह आपसे कहता हूं कि रूम नंबर जी तरी में एक नई मिश्षी लाकर रखी है बंदो ऑख़ूरोगे रिसकोप पी दिया हुए मैं आपसे का कि रूम नंबर जी तरी में एक मश्षीन लाकर रखी है हम जी-वन में कमरा बंद आप क्या बोगे म MACRA बें आपक क्या करो हूं जाओगे उटोगे जीत भी को लोगे मशीन देगी हाँ यह तुमने क्या किया वरिफाइगा वरोसा नहीं क्या केस्टू आंसर मी आंसर मैं आपको बुला है यह प्रोड़क्ट जो है ना मैं इतने रुपए की तीन हजार की खरीद के लाए हूँ इस मान लिए कैसे आप लोगे बिल दिखा भाई जिस दुगान से लाए हो क्या दिखा दो दिखा दो उसका आज की डेड़ होगी पैसे लिखे है केस्टूरी आपने मुझसे पूचा भाई बैंक बैलेंस कितना है कंपनी का एवी सी लिमिटेट इस मैंने का इतने पैसे हैं मै इसका मतलब यह है कि जो इंफोर्मेशन आपको क्लाइंट कंपनी देगी उस इंफोर्मेशन पर आपने क्या नहीं करना ट्रस्ट नहीं करना यह थो आपको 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 सामने वेहिकल खड़ी है वह मेरी है वह मेरी है वह विल्यू चैक था लाइसने नहीं लाइसन्स तो गवर्मेंट में मुझे दिया कि तुम गाड़ी सड़क पर चला सकते हो चोरी की भी मैंने यह नहीं गाव मैंने गाव वह गाड़ी मेरी है मेरी मैं प्रॉपट्टी है आप बोलोगे बाइजन रेजिस्ट्रेशन दॉक्यमेंट्स दिखा दो आपका नाम उसके लिखा होना चाहिए पुलिस वारे भी कर रहा है केस्टू मैं है से कहता हूँ यह शॉप है दुकान है यह फ्रॉपटी यह मेरी खरीदी हुई है मेरी खरीदी है कैसी चैक्या है प्रॉपरटी डॉकिमेंट्स का नाम होता है रास पडिट यह सब यह सब इंट्रो बेटा यह मैंने पढ़ाना शुरूर में ऑन इतना जाद आपई थूपरटी जाए तो कैसे चैक करूए ownership documents होंगे उस आपका नाव लिखा हूँ Yes or no? That is the thing किसी भी चीज के उपर आपने rely नहीं करना अपने हाथ से कुछ काम करके कुछ काम करने को ये बोलते हैं ये क्या लिखा है मैं बताओं को इसको after the break ये क्या बोलते हैं कुछ काम करना है आपको और कुछ काम करने से आपको चीजों को बेटा क्या करना है बताओ verify बेटा क्या आपका काम fraud detect करना है नो आपका काम ये कि जो F.S. तुने बनाई ये आरे समीफ वो सच है या जूड है लेकिन पहले से ट्रस्ट नहीं करना क्या करना है हर चीज के evidence लेने evidence लेने जच भी ये करता है ना कि तमाम सबूत और गवां को मत दे नज़र रखते वे हम आपको opinion देते हैं judgment देते हैं वो जच की भी judgment होती है जिस पर फैसला होता है and so is your judgment और उस पर आपने क्या देने opinion तक बात क्लियर है नीचे आज़े बटा next देखो क्या लिका है auditor prepare the यह क्या लिका है अरे जैसे भी blood test कराई थी और रिपोर्ट आई थी हाई ना आप paper देते हो तो result report आती है सर कैसी बात देखाने अब यह paper दिया है result की बात है sorry कोई और काम हो रहा है तो उसकी भी क्या चीज़ारी आपके बस report card आ रही है और उस report पे क्या होगा opinion whether the financial statement is to and fair or not क्या तक बात समझने आई है जी बटा हाँ या ना आपकी गाड़ी की कीमत लगानी है second hand गाड़ी है आप बे पार्क वील्स वालों के बास पार्क वील्स का पता है ना नेट देखा उनके अपने इंजिनियर्स है उन्होंने चेक किया जो भी उनकी पांच साथ रजार जो भी हजार पीस है आपने उनको भी उसने आपके एक के पास उन्होंने चेक क्या आपने पीज दी उसका पिक रिपोर्ट बनाके देदी कि यह सोना इक्किस कैरट चौबिस कैरट जो भी है हमारे साथ से आपको कही से इंफॉर्मेशन मिली यहां को खुछ शक्वा कि फॉर्ड हुआ या नहीं तो फॉर्ट की डेट्ट में नहीं जाएंगे क्या प्रॉड कभ कहा किस ने किया आपको यह चाहिए चीज़ एफस में सही नदर आ रही है लिए आपको सिंपल क्या चीज़ चैक करनी कि एफस में जो कुछ लिखा है वो सब्सक्राइब आपको बताता चलू कि दर गया फ्रॉड यह फ्रॉड के ओपर एक अलग आईजा है दो सो चालिस क्या है उसके अंदर पूरी चीज़ें लिखें कि वाई इसमें क्या क्या सिल्सिल है और सब एनिवेस हर चीज़ के उपर अलग आए नहीं सवाल करते हों क्या करते हों क्या करते हों सवाज जब आप करतों यह मेरी कमनी का एक एंप्लॉई इसना आपको बोला यार पिछले आपते कैस्ट रही हुआ था मैं फैनेस जारेक्टर मैं इसको बोलना भूल गया था कि ऑडिटर को बताना नहीं कुछ एनिहाओ डियर लॉट अप तिंग्स यू कें चुनों से अच सब्सक्राइब करता हुआ है मैं फॉर्टी फाइफ के ओपर जो है इसको रिज्यूम करता हुआ है कि बाहा जो नहीं पंद्रभी सिंगे जाओ रो नहीं है लेकिन बेटा अल्लें बच्छे डिसकनेक्ट नहीं करना चीक है तो वैरी इंपॉर्टेंट थिंग अच्छा ओल्लाइन बच्छे बेटा यू और रिप्लाइब करो कि में जड़ा चैट बॉक्स में रिप्लाइब कीजिए का यू और है जो है जादा सही है जादा एप्रोप्रेट सही है बीपी भी ले नहीं है तो उसकी वर्क बुक लेने वह भी सही है डैस्योर च्वाइस किट ज़रूर होनी चाहिए दोनों सबके लिए अच्छा जी बीटा सबसे पहला पॉइंट कि आप कौन है जी बीटा हुआर्यू और मैं मैनेज्मेंट और आपका काम क्या है फाइनेशल स्टेटमेंट्स कहलो या फाइनेशल रिपोर्टिंग कहलो उसका और इट परफॉर्म करना है जैस्ट अमिटा जी बीटा आपका काम क्या है फाइनेशल स्टेटमेंट्स जो मैंने प्रिपेर की है उसको चेक करना ठीक है आप सवाल यह है इसक्यूज में वाइड जू यू नीड टू चेक दा फाइनेशल स्टेटमेंट्स सवाल क्या है इस डाट वाइड़ जो है इन का है हैने यह यह करका के जंभ है यह क्या है नहीं सकती है टोंट से एर Ingredients से बीटा देर में भी एर नहीं बोले हो इसके सिभी बारिश होगई पानी यह पुराना हो गया चाहलोगोई पर ना किके बारिश बार हो रही है तो अंदर क्लास लगाईगी पढ़ते हैं जब भारिश नीं खतम होती तो चलो जी अच्छा जी बटा दुबारा से स्क्यूज मी और डिट किसी इसका चल रहा है क्यों कि एपस्स में क्या हो सकती है कि वजह कि में सिस्टेटमेंट्स की वजह क्या है या तो गलती से वजह मतलब यह क्यों ड्यूटु एरर और यह फ्रॉट कि अच्छा ऑडिटर क्या करता है सेंपल बेस्ट पे माटीरियल ट्राजक्शन को चेक करता है सेंपल बेस्ट पे क्या करता है बिड़फ माटीरियल ट्राजक्शन को चेक करता है और फ्रॉड इंटेंशनली डिटेक करना उसका काम नहीं है उसका काम इतना है कि अकर फ्रॉड श बनानानी है और उस लिपोर्ट में क्या होगा बेटा उस रिपोर्ट में क्या होगा ओपिदिन या गैरेंटी और ओडिट Öडिटर को क्या जिए अब्रोटे जल्दी गोलो जल्दी गोलो इमांधार भी निया वह इंडिपेंड़न आ ने आपने कौन सा जहना है इन टेफैंड करें और मैनेज़मेंट से क्लाइंट से तो मैनेजमेंट आपका इनफॉर्मेशन प्रोवाइट करें गी और उस इनफॉर्मेशन पर आपने डर रहे परी जो कि और बात ना करो यह पेज नंबर 6 जो है यह दिखी विए अभी आपको बता भी नहीं इसकते उस चीज़ का मौसम भी नहीं अभी बताने का मौसम अभी जब आया था तब बता देंगे अभी मौसम किस चीज़ का बारिश का इधर देखो और इस टू परफॉंट बाड़िक अप्रोच यह क्या है सिस्टेमेडिक अप्रोच पता नहीं बाद में पेज सिक्स पर लिख दो लिख दिया आगा जाओ नीचे संस ते बादाने हैं पर एक काम करें दूबारा लिख यहां पर पुरानी बाली स्टे लिखो क्या करने है बेड़ा वरिफान अब스 वर्फान एस वेरीफान को एनकर आगे लिखेगा एर्रो लगा कि ये लिख दो प्रोसीजर्स है जैसे मैंने लिखा बिल्कुल वैसा यह आपने लिखना है अच्छा मौज़स खावतीनों हजरात पिड़ा ध्यान से सुनिएगा बात इसमें लिखा है दा ओडिटर हैस्टू डू सम वर्क यानि के एक्शन्स नोन एज वाट और अब यह अलफास पर गोर होने चाहिए क्योंकि मैं जो चीज़े आपको बोलूँगा आपको आपने स्केश बगारा इसमें बनाना है और देखते हो क्या चीज़ है भरोसा नहीं करना यूदि नोट है टू ट्रस्ट यह टू वैरिपाइग है यह लोग ऐसे लिखो और लिख दो हाओ ठीके बढ़ा हाओ प्रोसीजर क्या चीज़ है यह पूरा पूरा का पूरा है कहने को यह अभी मैं आपको दस मिनट में पढ़ाऊंगा फंद्रा मिन में जो भी टाइम लगेगा वटाइवर इसकी सिग्निफिकेंस पेपर में मोर दें 30 मार्क्स है कितने मोर दें 30 मार्क्स और बेटा यह कोई टॉपिक नह क्लास आपके मिस्स नहीं होगी तो फॉरल रिकॉर्डिंग देखनी चाहिए सब्सक्राइब किसी क्लास में सोगी तो नेक्स कलने पर सोब देखना कोई चीज मिस्स नहीं होने चाहिए आपकी चले जी बेटा यहां पर दुबारा लिखा वेदे कि जो भी ऑडिटर करता है जो ऑडिटर कर रहा है उसको क्या बनेंगे जो ऑडिटर कर रहा है वो क्या है प्रोसीजर्स है जो हासिल करेगा वह एविडेंस है रिपीट जो ऑडिटर कर रहा है वो क्या है प्रोसीजर्स है जो आपके हाथ इन्फॉरमेशन लगेगी वो क्या है एविडेंस है चले इसकी डाइग्राम बाद में बनाता हूँ फिलहाल चोटी सी बात जो आउडिटर कर रहा है वो क्या है प्रोसीजर ठीक है आउडिट प्रोसीजर पता है क्यों बोलता है क्योंकि वो आउडिटर है अब मिसाल के तोर पे एक मशीन खराब हो गई और मैंने एंजिनियर बुलाय मेकैनिकल प्रोसीजर क्या कर रहा है एक पेशन्ट है डॉक्टर है वो चेक कर रहा है बुखार बुखार चेक किया जो भी अब वो क्या है वो मिसके मैडिकल प्रोसीजर है वो क्या है मुझे पता है चैट्टर बन पहले पढ़ाना है चैट्टर नाइन पहले पढ़ाना है क प्रोसीजर को याद रखने के लिए बढ़ां इक चोटा सा निमोनिक इस चीज़ को जहन में रखो ज़रा कि यह क्या लिखाव है काई रोग सी ए आई की पावर थरी और ये टू काई वह यह कहा है बढ़ा सुने प्रोसीजर्स है क्या यह अब यह निमानेग्ट एक चीज ना आक ज़र बताते जा रहूं यह निमानेग्ब किताब में लिखाओ था जी टी जी कि वो तो खेरा बाती ही निमानेग्ष मेगरा कहीं ना कहीं बॉक से देखे रहे हो ते अधर अधर सुनग बटा और अधर जो कर आप वोगों के सार आदा तो आपने पहली दूसरी क्लास में पढ़ा दिया था यादिस दाए चीज आपकी दरी कवर हो जादी फिर टॉपिकल वाइस जाएंगे तो हर चीज आपके जहन में होगे अच्छा ये तक क्योंकि पहली दूसरी क्लास में बदाने का मकसद यह गया स्टैप्स नहीं है लुगा बास बच्चे पता किया बोलेंगे सार पहले सी करेंगे अभे भाई मैं जैसा केस होगा वैसा पुर्सीजीर होगा ना अब केस आया उसने यह वाला प्रॉसीजर लग रहा है आर टुब सी क्यों लगाएंगे तो ही लिगिते परोसीजर आप पूर आपके पास खाली है इसमें आप लिखेंगे अब यह क्या चीज़ है बिड़ा सी का मतलब क्या है कॉनफरमेशन कि जी बिड़ा सी मतलब क्या है कनफरमेशन अब आपके चूटी सी मिसाल दूँ मैं हेलो मैंना केसिस बना रहा हूं ऐसे फर्जी तागे तुमको यह प्रोसीजर समझ में आज है मिसाल कि आपने देखा कि बैंक में पैस बैंक बैलेंस आपने बैलेंस शीट में देखी लाख उर्पे थे लिखावा का लिखा था बैलेंस शीट में 31 दिसमबर एज एच हो सकता फर्स जनुरी को पचास लाग हो जाए तहीं से पेमेंट आई है 39 को मैंने दो करोड़ की पेमेंट किया वाई एक लाख उर्पे की अमाउंट थी एज एज एच तक अधी दिसमबर आपने मुझसे बोला आरिस बैंक स्टेपमेंट वह मैंने कहा नहीं करा कि टाल दिया मैंने मेरे पास बैंक स्टेटमेंट अब आप पद्रे क्या करोगी आप एक छब्श्र लिक देंक को इसको लिकोगे इसके अपने प्रॉटोकॉलस एक वह कॉंफरमे है कि कोई भी information कोई भी क्या information को तस्दीक करना किसी third party से मिसाल वेड़ करना copy नहीं करना यह क्या लिखाव है i3 इस आई में तीन चीज़े एक आई लिख रहा हूं inquiry copy मत बेटा copy नहीं है मेरे writing आपको बता देगी जब इस तरह लिख रहा हूं तो आप नहीं करना inquiry inquiry का मतलब क्या होता है कि अहां पूश्टाच पूश्टाच तदीक पता है ना नहीं पता खाले सुर्दू का लफ्स है इंक्वाइरी क्या है आपने मुझसे पूछा भाई 31 दिसम्बर को इंक्वाइरी आपकी नॉलिग्स में बात आ गई एक लाग रुपे आपके जहन में बात पढ़ गई लाग हो रहें आवे नेवल इनफॉर्मेशन को कि इसी थर्ड पार्टी से तज्दी करना इस वॉट्स आपने बोला चलिया मुझे बैंक से पूछना है मैंने का पूछ ले तो दरसा कॉन्फरमेशन आपने मुझसे पूछा सारारीज दिर इस अ सप्लाइर नेम मिस्टर ए ए लिमिटेज उसके आपने कितने पैसे देने मैंने बोला पचास अदार देने और एज़ा ठीक है यह क्या था यह था अठीक है मैंसरे पूछूँगा यह कह फिर आप एख़त लिखो गे सप्लाइर को सप्लाइर चेक करतो तेरे सब्सक्राम का मतलब यह संक्रमेशन का मतलब होता है चैन फर्मेशन ऑफ कि अवेलेबल इन्फॉर्मेशन कि फ्रॉम थर्ड पार्टी मुझस्थ खवतीनों हजराथ बिटा थर्ड पार्टी की कोई मिसाल बोलोगे आसाल लैंग्विज मैं बोलूं कनेक्टेड इस्टेक होलर जो भी आके जिनके साथ आपका कारोबारी लें दिन है कौन है कस्टमर को फ्रेट पार्टी बोलेंगे जो भी दो चार पार्टी के नाम लेकूं का मतला बोलता है किसी अगेनेवन इंफॉमेशन को प्रस्दीट रागूं अच्छा कॉन्फरमेशन मीन्स कॉन कर रहा है तब ही तो उसको क्या बोलता है वह सबूत है और सबूत की बुन्याद पर जो बोलोगे वो पीडियने डास वेरी सिंपल देगो आपने खुद वह दुबारा रिपीट मचे दर वार्यू जो कर रहे हो क्या है तो सीजर सब इन इन फॉमेशन विज्वर कलेक्टिंग एविदेंस और उस एविदेंस की बुनिया पर जो आप बोलोगे लैश्य ओपीनियन अदर ओडिट रिपोर्ट नेक्स आगे विड़ा इस इस का इन फर्मेशन हमेशा क्या लिकाव है एए एफ और अनलिटिकल प्रोसीजर एफ और वट बेड़ा अनलिटिकल प्रोसीजर यह जो चीज़े में आपको अभी पांच पांच दर्जस मिनिट में बता रहा हूं आगे जाके इट विल बिकम आटॉपिक सही है एंड इस विल और सो दिस विल और सो प्रीन जब यह पढ़ाऊंगा तो आपको पहले से पूरी स्टोरियां पता है क्योंकि जो पढ़ाना है ना विटा बात में जो पढ़ाना है उसकी एक्जाम्पल्स में आपको अभी दे रहा हूं लिखरे कम है वाट इस अनलिटिकल प्रोसीजर मुझ आरा सत्तरा सोना ग्रॉस प्रॉफिट एक्टालिस पर्संट अग्टी नैन पर्संट अग्वाटी टू पर्संट और इस साल में हमारा ग्रॉस पॉपिट हो गया है एटी पर्संट कमेंट सम्टिंग कुछ बोलो अगर मैं आपको बोलू हूं कि आप एफ फाइफ या एफ सेविन के बच्चे हों कमेंट करो पते क्या कमेंट करते ग्रॉस पॉपिट बड़ा है सेल बड़ी है यहां दे कभी आफ में कॉमेंटरी सिखाए थी वह तारीफों के फूल बानना शुरू कर देंगे कंपनी अच्छा गर कोई बच्चे फट पढ़ा तो अलग नजरी से सोचना एफ सेविन होता तो यहीं बोलते बाई जीपी वर्ड है और शेयर होल्डर खुश होंगे यह वह इंवेस्मेंट हैगी वह उस किसम के डायलोग बाजी आप मैनेजमेंट बनके सोच रहे हैं एक चीज़ सीख सेको कि शेयरोल्डर्स को नेश्टल इंटरनेशनल शेयरोल्डर जो भी एक ही इनफरमेशन जाए एक कानुबार समानना है एक सिक्स क्या है कि मुझे पता है मैं कितना कमात हो गौर्मेंट को मुझे बताना उसके टेक्सबल रूल्स हैं वगरा वगर आगर आप एप में यह अबिलिटी जरूर होनी चाहिए यह क्या है शक करना डाउट करना उसकी वज़ाए और एक शक करने के ओपर 20 नमर का सवाल है हमेशा आता है हाँ हाँ आपको केस मिलेगा और आपको बोलेगा यह है आशक करो एफस में क्या क्या खतर है बढ़ा उसने 16 नमर की केस्ट क्यों जाता है बिटा डाउट करना अगर आपको एक और शक करना नहीं आता ना तो वह अडिटर ही नहीं उसकी वज़ाए आपने बोला भाई जी पी आपने बोला वह वेरी गुड नाइस मस चले गए बिटा जब तक आपके अंदर शक करने की नहीं है वह अबिलिटी तो आपके अंदर प्रोसीजर्स लगाने की कोई कुरियोसिटी भी नहीं होगी अब जो भी आप चीज़े देखो ना अब हुआ यू आपको शक करना है और यह वाला एटिट्यूड रखना है पिद्य ऐट एटिट्यूड क्या है ऐट दिखा रहा है दिखा रही है अब वह जो नजर आ हुआ है एमाइंड़ सेट को डिशूड क disfr क्रिटिकल का मतलब बहुता है पॉजिटिव भी सोचना और सही भी सोचना और गलत भी सोचना लेकिन यू आरेन ओड़िटर यू शुड़ हवा क्रिटिकल का मतलब क्रिटिसाइज करना नहीं है अब मैं आपको मिसाल दो इदर आ जाओ वाट इस अब फड़े नहीं पढ़े ठीक है तारीफ नहीं करना आपने शर्फ करना है वाट इस ठीक है अन्यूज्वल है इस यूज्वल नो आपने बोला यार हरे सनी तुम्हारा जीपी एकदम से डबल हो गया और मॉस्ट डबल ही ह और मॉस्ट डबल है आपने बोला जीपी कैसे आता है आपको याद आया सेल सीओ जीएस जीपी तो आपके दिमाग में ना दो शक्त पैदा होने चाहिए या तो सेल ओवरिस्टेट है या सीओ जीएस में डंडी मारी है तुने अब तुमने अपने जहम में क्या चीज़ पै सेल के पूरी रिकॉर्ड दिखाऊ और आपको यह चीज़ नॉर्मल लगी अबनॉर्मल लगी मेरे पास आपने बोला सर्वाट इस यह अबनॉर्मल लग रहा है जस्टीफाइब करें मैंने बोला यार जस्टीफाइब करता हूं अब करता हूं मैंने बने जहें स्ट्वर्मल लिए और मुझे सइदनल्ली पचास इंट्रनेशनल लॉडर्रस मिल रहे हैं आप मन लोगे मैं बनाना पचास इंट्रनेशनल आरदर मिलें यह रसमलाई काओ ऑडिटर तो हम मानते होगे रसमलाई ठाले नहीं बही च तो मैंने आपको उस पचास ओडर्स की सारी की सारी डिटेल दी सब एक्चुन थी जैनुएंट थी अब आपकी नजर में यह जीपी मार्जिन मुनासिव है अब कोई शक्त नहीं है क्योंकि आपने क्योंकि आपने क्या क्या कंटेर करने के बाद इन्वेस्टीगेट इदर किया वैरिफाइगा दुबारा रिबीट कर दो दुबारा रिबीट इस नॉर्मल और अबनॉर्मल तो वाट इस दाउट इन यह माइड़ सेलोव इस्टेट्स दूसरा सवाल क्या जरूरी है कि मैंने कुछ निस्स स्टेट्मेंट की हो यह कंपेर दां फिगेर्स किया कि पिटा एंड आपने इन्वेस्टीगेर किया है यह किस चीज़ को नॉर्मल चीज़ को यह उनुजिव इसको अच्छा एक मिनट सुनना विटा यह एनलिटिकल प्रोसीजर लव्ज निकला है एनलेसिस से इनेलाइज बहुत गौर से अनेलाइ बेटा यह हो गया कॉपी शॉपी नहीं कर रहे हैं इधर ध्यान दो दिमाग को ट्रेंट करो ध्यान देना एक मिनट यह टादू एक और चीज़ लेट से बेटा दोजार ठारा एंड दोजार उनिस जिर वज़सेल सौरवे की और सेल हो गई एक सो बीस की परसेंटेज में खेलना हमेशन से पिते सब बढ़ रही है इस परसेंट मैंने सिंपल की रखिया एक कर्चा है डिस्ट्रिबूशन का किसका डिस्ट्रिबूशन का मतलब वो डिलिवर तो कैसे हो गया तुम्हारे असाथ से कितना होना चाहिए बारा रुप होना चाहिए पदा है क्यों डैस परसेंट आपने अच्छा तो आपने देखना है जो चीज़े ट्रेंट से आउट जा रही है उसको इन्वेस्टिगेट करना है तो आपने बोला यार अजुमिंग बा आइडेंटिफाई किया किस चीज़को और उसको तुमने क्या किया आइडेंटिफ कंपियर दा फिगर्स एन इंवेस्टिगेट दा अन्यूज्वल डिफरेंस एक मिनिट वेट करना इसमें तुम्हें दिमाग में शक्त क्या जा रहा है इदर अब बच्चे बूलेंगे मिस्स्स स्टेटमेंट का तो बाइब मिस्स स्टेटमेंट को है किस चीज़का आपको और आसान करता हूँ वो याद है F7 में कभी आपने एरेट्स बढ़े थे F3 में सारी कमिशन, ओमिशन, ट्रांस्पोजिशन ये वो सारे तो तुम्हें इस वक्त शक जाएगा आपके दिमाग में किस चिसका शक आना चाहिए, रिसकोड ओमिशन, आप बोलोगे, रारेस ने तुमने डिसिबिशन एक्समेंस ओमिज कर दिया, मुझे ऐसा लग रहा, क्योंकि सेल किते से बढ़ी है, इसमें इतना शक नहीं है, क्योंकि थोड़ी बहुता सेल बढ़ी है, अब सपोर्स करो सेल होगी ये, शक हो रहा है, यार पिछले साल तु सौर पे कमा, इस साल ग्यारा सौर इतनी सिलकों एक साल में कमा सकते हैं, यह सुनो, यह तो वही बात होगी, आपने कैश बैलेंस किया, पिछले 5-6 सालों में मेरे पास कैश बैलेंस था, 10,000, 11,000, 12,000, इस सालों क्या 10 लाग, नॉर्मल है, अबनॉर्मल हजीब सी बात, तो इस सम्धी ना, यह आप टो है, मुझे बोलो कि भाई justify करो, क्या करो, मैंने का ओ, sorry यार, 13 रुपे था, मैं लिकना भूल गया, sorry, thank you, अब खतम हो गया, जगड़ा, that's it, now it's normal, मैंने कहा नहीं, जीरो ही है, आपने का भाई, तेरी सेल बढ़ लही हो, distribution expense क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है, कम नहीं हो रहा क्या हुआ है, अजीब सी बात है, मैंने बोला, 2019 में, मुझे आंसर बताना, क्या ये बात हसम हो रही है या नहीं, 2019 में मैंने आपको बोला, मैंने बोला, देख भाई, ऑडिटर, 2019 में हमने हमारी policy change कर दीगी, हमने policy बनाई है, कि 2019 में हम distribution, courier service का खर्चे, ITCS का, वह हम बियर नहीं करेंगे, वो customer ही देगा, कौन देगा, यानि कि product जब deliver होगी, तो delivery के खर्चे बोलेगा, बात समझना आ रही है, माल लोगे, फिर, कैसे, policy दिखाओ, क्या दिखाओ, उस policy पर sign होगी, chairman की, और CEO की, policy देगी, हाँ है न, अभी भी नहीं मानना, अभी भी आपको ठंडी पढ़नी चाहिए, आप बोलोगे, आरिस में, website खोलो, हाँ, website पे बड़ा-बड़ा लिखावाए है, कि delivery excellence customer का है, जानी कि पॉलिसी बना कर दराज में रखनी नहीं है, policy बना कर relevant लोगों को circulate भी होनी चाहिए, yes or no, sample base में न, वो, जिन लोगों को मैंने sales की है, उनके records उठ आगे देख लो, कि delivery के खर्चे वोई दे रहे हैं नहीं, बगयरा बगयरा, अब आपको इस चीज की क्या मिल गई है, तसली मिल गई है, हाँ भाई, ठीक है, very good, आगे बढ़ लाई, now point, what you did, compare, what you did, और compare करने के बाद क्या क्या क्या, किस चीज की investigate क्या है, और इस चीज को बेटा क्या क्याते है, अनलेटिकल प्रोसीजर, सही, लिखो जल्दी सर्थ, नीचे कोई example नहीं लिखना प्लीज, जब तक मैं आप बोलू, नहीं लिखना, वो लिखनी है, खुद से लिख लो, कहीं साइड बे, हाँ, यही तो काम ए, इसी के लिए आपने पैसे लिए है, अरे नहीं नहीं यार, देखो, ऐसा थोड़ी बार बार गयरा को, छोड़ा थोड़ी रखाया है, बात सुन, मेरी बात सुनो, पता है क्या सिस्सेम है, सुनो, यार आप पहले पूरी एपस पर अनलाइस कर लो, यह बारा चीज़ा उन्यूजवल है, तो यह बारा के बारा हम से पूछ रहे हैं, ऐसा थोड़ी वो डिरेक्टर बात सुन, ठीक है, इस तरह है, क्या यार का सवाल था ग्रेट, आलाइक है, अच्छा, आगे बढ़ो, कन्फरमेशन, कन्फरमेशन का मतलब किया, बेटा, किस से पूछ को कंपियर करना, इंवेसिगेट किसको करना, जो आपको थोड़ी सी सम्धिंग डिस डालेंस लगेशन, तो सही है, नमबर वान, स्कूज मी, कोई भी चीज, यह भी मैंने इसी की मिसांट, तुमारे एक्जमपल लेकर कंटीनू करते हैं, आपने मुझे बोला, यह क्या है, यह कुछ अजीब सी जाथ लग रहे हैं, मैंने का ओ, सॉरी यार, इट वास थर्टीन पॉइंट फाइफ, को यह सर्विस के पेट्रोल के दाम बढ़े उसने बढ़ा दिया, मैंने ठीक कर दिया, एक मिन, शक किसको था, आप लाकि मुझ से, डिसकस किया, पूचा, भाई, इ यह ओमिशन था, मैंने रिकॉर्ट करना मुझे, मैंने एंट्री पास कर दी इसकी, एक्समेस डाबिट, सही हो गया, पस, फैनेचल इस्ट्मेंट, रूएंट थे, तो भी फैनेचल इस्ट्मेंट, रूएंट फियर, गलती थी, हाँ या ना, या फ्रॉट था, हाँ या ना, आपके कहने पर मैंने उसको ठीक कर दिया, अब क्या हो चुका है, अब ठीक हो चुका है, अब आप कौन सा ओपिनियन दोगे, टूएंट अगर गलती ठीक ना करें, फिर कौन सा ओपिनियन देंगे, टूएंट फियर नहीं, यह और इंट की लिमिटेशन है कि बहुत बड़ी लिमिटेशन है कि और जो सेंपल उसमें घल्टी तो हम कुछ नहीं कर सकते हमारे साथ भी होते एक टॉपिक छोड़ते पेपर में वही आ जाता है तो इसके लिए आपको सेंपल बढ़ाना होगा जी बोले नई बटा एक सेकिंद क्या मुझे बात बताए कि आप मेरे 50 कस्टमर्स है कि सबसे कंफरमिशन लोगें तीज सबसे कंफरमिशन लोगें किससे लोगें जो आपकी मर्जी अब मेरे 50 कस्टमर हैं इनसे 2000 लेने इनसे 3000 इसे 4000 इसे पांच इसे 10 उसे दो लाख डेफिनेटली यूविल कंफर्म वाला स्टेमर्स अपला है वो एक अलग चीज़ है एक मिनट बेटा जो इसने सवाल किया न यह क्या लिकाव है अलग आईज़ा है बेटा 320 उसके अंदर सारी चीज़े जो तुम करें नहीं मटीर चीज़े बार बार रिपीट हो रही है इधर सब्सक्राइब करें इसको भी चेक कर लो एक मिनट विड़ा जब आपने मुझे बोला कि साड़े-3 का साड़े-3 का एक्सपेंस है तो कि आप भी मान लोगे नहीं रशीदे देखो कि टी-स का इतना भी लाया है या नहीं जो चीज़े भी आपने मुझे से कहा हरे इस तो ठीक कीजिए और मैं ठीक कर लूँगा तो ठीक करने के बाद आपको मजीद प्रोसीजर लगा कि उसको वेरिपाय करना है कि करेक्शन भी सही किये या नहीं किये अगर एपस में गलती होगी डारेक ओपीनियन खराप कर होगे मैं ठीक नहीं कह रहा है अब 20 नहीं कि नहीं प्रॉडर पब्लीक है और पब्लीक में वह पब्लीक भी आ जाएगी जो होने वाले शेरोल्डर भी थे तो गलत इंप्रेशन चला जाएगा प्रोड के आइजा में लिखा वैसे बताने वाली बात नहीं थी तुमने पू दो बताओं गए इसको बताओगे रेगुलेटर समझते क्या होता है कि इसे करते एक इंडस्री को जो कंट्रॉल करते हैं इक्जैंपल देखो पॉर एक्जैंपल आप पैट्रॉल कमपनी हो तो इनके रेगुलेटर्स यह है कौन अगर कोई बच्चा पाकिसान से बाएर है अगर आप बैंक को तो बैंक के डैडी कौन है स्टेट बैंक पाकिस्तान अगर आप कोई न्यूस चैनल हो तो उसके डैडी कौन है टैमरा और इन सब के डैडी यह है यह कौन है हाँ यह रहा है सिक्यूरिटी इन एक्सचेंज कमिशन ऑफ पागिस्तान जहां से आप कंपनी रेजिस्टर वगर रहा है तो जो आप पर भी बोला तो अगर डैरेक्टर्स लेवल का कोई फ्रॉड होता ना तो मुसको पब्लिक इसकी नहीं कर सकते यार क्योंकि का टेक्स बनाके एफ बियार को जमा कराने के बजाए जेब में डालके घर ले गया और आपको यह बात अगर पता चल गई तो आप किसको बढ़ाऊंगे जो उनके ड्यान से देख लेना पता चल आप उनको जो करना वो नहीं कर रहे हैं अब बिटा आप जरा टॉपिक पर आते हैं स्क्यूज मी वरना यह कायरो रहे जाए का मैं चाहरा हूं यह कमस्तन आपको बता के जाओ बिटा दुबारा से स्क्यूज मी वंस अगें प्लीज वैँ कंच्रंट्ब वह अना फैसे को प्रसिजर वट्स प्रसिजरot अब वाट्ची स्प्रोसीजर लिखा वर्जार क है वन्तठें में कर त infrastructure जो काम कर रहा है न कर रहे हैं तो आए ओर टो यह कि यह ज़्दी वोशी फॉर केंफर्मेशन किसे करते हो एक्स्टरनल पार्टी से एफ और अविलेबल एफ और साइने करने और किस चीज की च्छन्बीं करनी है संथिंग विजिस अन्यूज़ तो यू यह लिगा आई तरी तीन चीज़े आई से स्टार्ट हो रही है विड़ा पहला तो एक लिखिए का आई आई फॉर इंक्वाईरी अच्छा बच्छों इदर वट इस इंक्वाईरी इंक्वाईरी का मतलब क्या है पूछताच करना सवाल करना और आप सवाल पता कब करते हो जब आपको कुछ पता ही नहीं होता मिसाल अभी ऑनलाइन बच्छे ने किसी ने लिखा सर शेडूल क्या है क्लास की डेस क्या है यह जो बच्ची ने लिखा यह क्या है इंक्वाइरी मेरे बोलने के बावजूत किसी और से पूछ लिया यह क्या है इंक्वाइरी का मतलब होता है आसकेंग क्वेस्चन्स लेकिन एक छोड़ा सा प्रॉब्लम है केंफर्मेशन हामेशा किसे हो रही है इंक्वाइरी किस्से हो रही है आप एक्स्टरनल वारे से इंक्वाइरी कर सकते हो कर वह बूलेगा जा निकल कौन आप उडिक किसका कर रहे है अ dado मेरी कर रहे हैं विभले मिरे उतलब होता है आस की सवाल जवाब इस तेंद आवरे की है आएया लाइन के इस टासो लिखो साथ .... मैं नहीं आप मुझे बताएंगे क्योंकि आसान चीज़ें यह पंदे में आपको इसी लगेगा लेकिन जब आम आंसर लिखने जाएंगे ला तो उसमें ट्रिक का मानी है उसमें आपको ज्यादा ध्यान देना लेकिन शुरू की क्लासिस में माइंड सेट करना बहुत जरूरी है मैं आपसे कहता हूँ कि यह प्रोड़क्त मैं तीन अजार का ला हूँ जल्दी बोलो कैसे चेक करोगे बोलो इसकी वह बिल दिखा दे बिल मैंने इन्वाइस ठीक है जहन में रखना केस्टू आपने बोला बाई मैंने बोला कि यह वहिकल मेरी है कैस्ट चेक करोगे प्रोसीजर को अंगरेजी में बोलेंगे इंस्पेक्शन ओफ डॉक्यूमेंट्स इंस्पेक्शन ओवाट वीड़ा डॉक्यूमेंट्स दोचार एक्जामपल लिख लो बिड़ा कोई भी ऑफिशल डॉक्यूमेंट्स की मैंने आपसे का बाई-जान सुनो माल पहुच गया पहुच गया डाई-बजे नहीं माल पहुच कि आया है माल आया है यार बश्मन ने आने-वान एमेटू नी पड़ा जब माल आ देखो जी-आरेन मनता है मैंने का भाई ऑडिटर माल डिस्पैच हो गया है पहुचा दिया कस्टमर को जी-डी-एन यह इतने रुपए का है इंवाइस बैंक की स्टेटमेंट बेटा दो चार कुछ कागरजाद के नाम लिख लो जैसे जी-आरेन हो गया जी-डी-एन हो गया एक्सेक्टरा बद जो प्र लिख लो भाई जो भी दोचा डॉक्यमेंट्स के नाम लिखो जल्दी से कोई कागजार पर रेजिस्ट्रेशन डॉक्यमेंट्स बगारा है ना हाँ तो पते कि आपके च्छिट सिवाब पता हूँ अभी जिससे आज कहा हो सकता है एक दिर हाफते में यानिके नेक्स व इन नहीं यह एविदेंस नहीं है वेट अब लॉक्त में लाकुर्पे पड़े हैं कैसे चेक करो गए यह मेरे आत्मेंक इस्टेट्मेंट है मैंना देखा 31 दिसमबर को लाकुर्पे अब जो चीज मैं देख रहा हूँ यह क्या है यह एविदेंस मेरा बैंक स्टेट्मेंट उठाके पर्णा ये क्या है इस्टेक्शन प्रोसीजर है सही है दुबारा से ये बैंक सेटमेल है ये इन्वाइस है आपने भाई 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 ये तुने प्रोड़क्त तीन हजार की लिए वो दिखा दो बिल ये बिल उठाया आज की तारिक देगी तीन हजार देखा बिल है नहीं कि evidence is the verification of the information अभी evidence को छोड़ो evidence को छोड़ो इसे डन आगे बढ़ो एक और आई इसमें बेटा मैं आपसे बोल रहा हूं जो मिसाल तोई दिर पहले डी पी एक नहीं मशीन रूम नंबर जी त्री में मैंने लाके रखी है कैस चेक करोगे जा घर देखोगे मैंने आपसे का यह और उपर वेरांस है हमारा वहां पर इंवेंटरी पड़ी यह पाथ सो यूनिट्स है क्या करोगे जागे देख लोगे अच्छा हां काउंटिंग भी जिसने बोला एक चोटी सी में हां हां करते हैं यह आपका काम है यह चीज़ है अच्छा ऐसे मैं आप कैसे कैसे करों थैंक्यू कैसे करों करेंगे एक थोड़ी चीज़े काउंट करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साफी किसी ने गुद्गुदी की फिर भूल गया मैं तो इस एक तरीका है ना उसका तरीका पते है आर्सी आर्सी रोजन कॉलंस आज्यूमिंग लेकिन इसमें तरीका ही होना चाहिए कि आपकी इन्वेंटी से डिस्सिप्लिन से हो जैसे एक्जैंपल एक दो तीन चार एक दो तीन चार पांच चे साथ आट नो दस कितना हो गया पॉटी ठीक है पॉर इग्जैंपल पॉटी एक चीज आप देखने लग जाओ या प्रैक्टीकल ही करी नहीं सकते अच्छा अब इतर आजए बिटा मैंने आपसे क्या कहा है इंस्पेक्शन और K Assets, किसी Asit को जाकर नहीं बेटा अंदाजा नहीं लगाना अंदाजा नहीं लगाना कुछ आप ने वो करने हैं Procedures करने हैं वहनूद आपके एक तरीहा तो बताई दिया है, Anyways inspection of Assets, this is the inspection of assets आगे बड़े बेटा इस सारी situations है आपके बास, जैसी situation होगी वैसा प्रोसीजर फिल से कहता हूँ यह प्रोसीजर्स हैं स्टेप्स पेटा जल्दी बोलो सीपॉर्ट क्या करना उर्दू में बोलो थे एक्सेल पार्टी से किसी इंफरमेशन को तदी करना एनलेटिकल प्रोसीजर का मतलबत है पहले कंपेर करो और तुमको जो ना किसी चीज लगे उसकी चांदीन कर लेना इंक्वारी माने सवाल-जवाब किस से करोगे क्लाइन के स्टाफ से इंटर्नल इंस्पेक्शन ऑफ डॉक्यमेंट्स को इंफरमेशन है तो उसका कावस भी होना चाहिए और अगर कोई एसेट तो उसको इंस्पेक कर लोगे हाँ य जी बहला इसमें एक है आपके पास queen केलकूलेशन और एक हैरी परफॉर्मेंस बहला दोनों अलग-अलग चीज़े हैं तो अलग-अलग चीज़े हैं एक री कैलकूलेशन है दूसरा री परफॉर्मेंस है very much difference audit procedures का introduction दे रहा हूँ detail में दे रहा हूं introduction जब पढाऊंगा बोलोगे sir आता है case करेंगे आप खुद ही बताओ कि सही जब आप मुझे पता है बोलूगा लिखो हाथ का पेंगे मसला सिदर उधी जाते सिर्फ ड्राप्टिंग नहीं हो रही है अब इदर आव बेटा दुबारा री कैल्कुलेशन क्या चीज़ है कोई डॉक्यमेंट बताओ कुछ भी डॉक्यमेंट बताओ नहीं नहीं जो मैंने प्रिपेर किया हूं मैनेज्मेंट नहीं और वा सब्राओं क्या है किaran מא कि यह द्लें मुझे बोला इस चेलांये MA台 का सब्राइल हो रहे है तो ब्रॉट य시면 सोनों आभ वा है कि आपने वोले सो यह मैं यह बनावा है आप ने उठायbon यह ना trial balance एक तरफ हडेबिट एक तरफ किया है इसका total था साथ सो नौ इसका total भी कितना था क्या पता मैंने प्रोड यू अधर आप ने उठाया डेल बैलंस कैलकुलेटर लिया बराबर वाले से मांग के अपना तो लाते ही नहीं है कास्टिंगे कास्टिंगन के कास्स प्रस्टाल ड्रपक्राइब कास्टियु अपने इसको कॉस्ट लिखा हो हूं यो अपने जीकश्न गण्यों आप ने इस लिखा चेक किया, what is this which you are doing, recalculation, आई बस समझे, तो recalculation में आप कोई कारणामा नहीं कर रहे हो, सिर्फ calculator उठा के 2 प्लस 2 is equal to 4 चेक कर रहे हो, इसका मतलब क्या होता है, है, recalculating figures to check total, यानि कि प्लस माइनस मल्टिप्लाइ डिवाइड, जी बच्छे बात समझ आई है, आया ना, what is this, recalculation, अगर इस प्रेडशीट पर बनावा होगा, formula गलत लग सकता है, नहीं, आप इस प्रेडशीट पर जाए, इस प्रेडशीट पर सारे सेल्ट करते मीचे total नहीं आ जाता, क्या पता, देखो एक मिनट, यह spreadsheet पर बनी थी trial balance, तोटल भी आया था, ऐसा भी तो हो सकता है ना, कि spreadsheet बनाते वे मैंने कई formula में कई माइनस भी लगा दियो, some का formula नहीं लगता है, तो formula चेक कर रहा है, बटा आपका आंसर भी जो examiner कैसे चेक करते हैं, formula ही से करते हैं, बटा जल्दी से, what is next, क्या परग है, को बता सकता है, कौन मनाएगा, पैत्रीम, आपने बोला, आपने आपको दिया, आपने देखा, साइड पर रख दिया, आपने बोला, इसकी raw figures दिखा है, क्या दिखा है, यानि के ledgers, अलए, क्या दिखा हो, लेजर और देबूक स्नुदा रहा हूं, तो मैंने आपको ledgers और डेबूक्स दी, अब आपने खुद trial balance बनाया, क्या बनाया, आपने बनाया, trial balance और मेरे बनाया वे trial balance से कंबेर गर लिया ठीक है अमेरेट सवाल जादा तसलीक इस पर मिलेगी लेकिन टाइम जादा लग रहे हैं क्या लग रहे हैं लेकिन एक बात सर आपने भी तो बदाई थी ओडिडर को करना है दिमाग में शक पैदा चार कैलकुलेशन्स हैं तुमें एक पर बहुत शक है री कैलकुलेट करके फारिक कर देट्स यूर चॉइस जो यूर प्रोसीजर्ट्स आपकी मर्जी कैसे भी काम करें आई बस समझ में बट वाट इस वी परफॉर्मेंस का बटा मतलब यह है कि और इटर वो काम खुद परफॉर्म करदा है और सामने वाले के काम से क्या करेगा और करेंगा पर आपको चिक अचरेंगे लेखने में रिइपर्फॉर्मेंस में यूद्ऐ है पूरा कॉंसेट होता क्या है है जबकि री कैलकुलेशन में मैं चोटी सी मिसाल दू चोटी सी मिसाल इधर यह डवीट है इधर लिखा टू प्लस टू प्लस टू इस इपूल टू छे इधर भी छे तुमने कैलकुलेटर उठाया और देखा आंसर कितना रहे है। लेकिन क्या पॉसिबल है कि यह जो दो रुपे की सीगर लिखिए यह इटसल्फ गलत हो तो यह इसकी तद्दिक इसकी वेरिफिकेशन कैसे होगी जब आप इसको री परफॉर्म गरोगे अई बात समझ में तो री परफॉर्म में पूरा अकाउंटिंग का कॉंसेट भी चेक ह परफॉर्म दा सेम वर्क बाई हिमसेल्फ एंड विल कंपेर विदा वर्क आफ मैनेज्मेंट बिटा से पूरा का पूरा अकाउंटिंग कंसेट चेक हो जाता है क्या चेक हो जाता है बिटा चुक्त आफ से जबकर री कैल्कुलेशन में सिर्फ क्या होगा नंबर चैक होते हैं क्यों डॉड़ा है आई बास समझ में यह जो पेपर की स्प्रूटनी वगेरा नहीं होती है जो पेपर री चेकिंग कराते हैं वोर्क री कैल्कुलेट करते हैं वो स्भी करते हैं वह कि नहीं मैं ओवर बात कर रहा हूं राइट विए नाइन टैन एस यह जगावा उसके पीस हाँ है सब जगाव लोगे हैं पता नहीं कितनी पीस हादी पीस होती ही मेरे खाल में चलो एनिवेज कि इसकीज मी इसे डंक लिकाई है हाँ या ना कायरो क्या है क्या है प्रोसीडियर है कौन कर रहा है यह बड़ा कायरो आपको बढ़ा है अब आजाओ ओओ अगे बड़ा ओ का मतलब होता है कि अगर आपने इंस्पेक्शन की जगा आदा नंबर कर जाएगा आदा नंबर कर जाएगा क्योंकि प्रोसीजर लिखने का एक नंबर होता है ठीक है और अगर आपने यह मैं आपको एक मिसाल दो कि पहने जरा अब्जरवेशन के बारे में बताओं क्या है बेटा अब्जरवेशन का मतलब होता है आप क्लाइन पे जाके आपकी मैं तो यह आपकी वह इंसानी फित्रत है आप नहीं पुरानी जगह कहीं भी जाओं यू आर अब्जर्विंग आप बार बार गए तो भी आपना अब्जर्व करना है मतलब चीजह हम देखते हैं क्या क्या चीज़ें सब्सक्राइब कि अपने मुझे बुछना सर्फ बैंक बैलंस कितने मैं आने का बडी लेंगिज फिर यह सूर्णक टू आप किसी जगहा पर गए वहां पे सिस्टम एंड कल्चर भी आप जडाव तरौता है कि स्टम इंड कल्चर कि सर्वार्वआई की पॉलीची जो अमल ह हो रहा है नहीं हो रहा हो चीज़ है जैसे आप एक इंस्पेक्शन और अब्जरवेशन है आप यह सब्सक्राइब करने आए मैं आपको बला ऑडिटर जब बच्चे आते ना गेट से तो काड़ करते हैं और फिर उसके बाद अटेंडेंस लिखती फिर अंदर आ जाते हैं आप इसको कैसे चेक करो गया मैं आपको यह बताया चीक है आप चले गए वहीं पर कहां पर यह गेट पर मकई वगई खा रहे हैं आप साथ साथ देख रहे हो बच्चे यह अटेंडेंस लगा रहे हैं नहीं वाट इस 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 इंस्पेक्शन और अब्जरवेशन लोगे इस आपको इंस्पेक्शन मिली कि रूम नंबर जीवन पर हारी सनीफ एफटी क्लास ले रहे हैं हाइब्रेड क्लास इस गूइंग ऑन एक इंस्पेक्टर होगे प्रोसेस उनकी वे अग्जोबी एक्शिक्यूडिंग टास्क है उसको अब्जर्व करना है क्या करना है उसको अप्जर्व करना है उसको अब्जर्व करना है तो observation में क्या क्या चीज़ा आ जाती है बिटा observing things at client बिटा क्या चीज़ा आप client पे जाकर observe करो के बताना बिटा जी बिटा क्या क्या चीज़ा आप observe कर सकते हैं client पे जाके उनका control system body language example पर नहीं लिखेंगे वैसे है ये चीज़े होती है बिल्कुल ऑडिटर के चीज़े बॉडी लग में से मुझे कुछ डाउट लग रहा है बट भी लॉट राइट ओवर हैं बिटा observing the things that clients control system कि वहां के culture कि वह भी बिएवियर उसमें तुमाम चीज़े बिटा वहां के S.O.P.s चेक कर लेना S.O.P.s इस्टेंट्स फॉर इस्टेंडर्ड ओपरेटिंग प्रोसीजर बाज लोग अभी भी S.O.P. को बोलते मास्क लगाना नहीं हो था सुनो इदर इस्क्यूज मी इसका मतलब होते है स्टेंडर्ड ओपरेडिंग मैंने आपको इग्जैंपल क्या दी मैंने बुले हमारा प्रोसीजर ये है बच्चे आएंगे कार्ड़ स्वाइप करेंगे ख्लास में अब पिर आएंगे रूम चार्ट देखें गे क्लास में आके बैट जाएंगे और क्लास में बैटके तो अबसेशन का मतलब होता है जो कि आपके आपके बास होती है तो बिटा अगर इंस्पेक्शन की जगा घलत हो जब आपको सवाल करें अब जब हम अगले हैंड़ पर जाएंगे ना तो उसमें हैडिंग होगी एडवन्टेजिस ऑड़िट और लिमिटेशन ऑफ और इसकी सबसे बड़ी लिमिटेशन है है क्या औरित शाप आहि Message को लिमिटेशन चाहिकशन है क्या आपकी आने से स्कूर ने मेंको प्रिंस्पल है तो यह ऩे सब्छान चलती है सकते हैं रसा लिमिटेशन मुझे पता है तो ऐसी लेटा है या अच्छा चलो कोई नहीं खैर एटापेंस कौन सा पहले बार लेड़ा यहां चला आगे बड़ो बड़ा आगे नहीं मतलब स्वड़ा रिकॉल करो जल्दी जल्दी रिकॉल करना है कुछ आपने भी सिफ आंसर करना जो मैं बोलू मैं रिपीट कर रहा हूं और यू ओडिटर शेर होल्दर की तसली के लिए आपने फाइनेशल स्टेट्मेंट को चेक करना है भरोसा किसी भी नहीं करना क्या करना है कैसे करोगे प्रोसीजर क्या है काईरो सद्वाइक पॉइंट और प्रोसीजर लगा रहा है सेंपल बेस्ट में चीजों को चेक कर रहा है और सेंपल बेस्टमेंट रांजेक्शन चेक करता है प्रोसीजर लगा के सबूत इकटा करके जो मैं बोलूंगा कि दर गया वो क्या है कि सेंपल बेस में मटीरियल ट्रांजेक्शन उसके बाद फ्रॉड डिटेक्ट करना हमारा काम हमारा काम इतना है कि जो आई-एस कह रहा है वह बाइजान आपने सच से लिखा है के ने लिखा कायरो अभी पढ़ाया है अगली क्लास में रिपीट कर है वहाँ पर आपको यहां पर और जो क्लास की लिंक भी मैंने शेयर कर दी थी राइट वस माई नमबर लागी सब काहां आप सर्फ हम से पूशेगा ठीक है चलो खुदाफिस मेटा अगली क्लास कब है फ्राइड़ को तीन बज़े बाइबाए जी बेटा अगली क्लास तीन से छे फ्राइड़ को अलाफिस